हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात मेरे शेर शेरनियों। गायत्री मंत्र में आप सभी का दिल खोलकर स्वागत है। आज दोस्तों गायत्री मंत्र में हम संविधान की प्रमुख अनुसूची और दोस्तों संविधान के जो प्रमुख अनुच्छेद हैं उन्हें एक साथ दोस्तों कवर करने वाले हैं। अगले 10 मिनट दोस्तों आपके लिए अति महत्वपूर्ण होंगे। सारी बातों को सुनना है और दोस्तों अपनी कॉपी में नोट करना है। हौसला दो किसी की टूटती हुई उम्मीदों को, सहारा दो किसी के थकते हुए कदमों को, जिद हो ऐसी जो आंधी में भी दिया जला दे, और जिद हो ऐसी जो अपने संघर्ष को आपकी मंजिल से मिला दे। देखिए संविधान की दोस्तों महत्वपूर्ण अनुसूची आपके सामने। पहली दोस्तों जो अनुसूची है उसके अंदर लिखा हुआ है कि भारत में दोस्तों 28 राज्य हैं और 8 दोस्तों यूटी हैं। ये पहली अनुसूची के अंदर लिखा हुआ है दोस्तों। अगला देखना, दूसरी जो दोस्तों अनुसूची है उसमें वेतन भत्ते और दोस्तों पेंशन जो है इसका जिक्र ध्यान रखिए दूसरी दोस्तों अनुसूची के अंदर किया गया है। थर्ड दोस्तों जो अनुसूची है शपथ संबंधी दोस्तों उल्लेख जो है ये थर्ड अनुसूची के अंदर किया गया है। फोर्थ दोस्तों जो अनुसूची है राज्यसभा की सीटों का दोस्तों उल्लेख जो है ध्यान ये फोर्थ अनुसूची के अंदर है। राज्यसभा की जो सीट दोस्तों वो किस आधार पे होंगी इसका उल्लेख जो है फोर्थ अनुसूची में। फिफ्थ दोस्तों जो अनुसूची है अनुसूचित जाति और जनजाति दोस्तों, मतलब ध्यान रखिएगा दोस्तों एससी और दोस्तों एसटी जो क्षेत्र है इसका जो प्रशासन दोस्तों इसका उल्लेख जो है पांचवी अनुसूची के अंदर किया गया है। सबसे महत्वपूर्ण दोस्तों अनुसूची है छठी दोस्तों अनुसूची, इसमें दोस्तों चार राज्यों का उल्लेख है, असम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम। ध्यान रखना असम, त्रिपुरा दोस्तों, मेघालय, मिजोरम, यहाँ का जनजातीय दोस्तों प्रशासन जो है इसका उल्लेख छठी अनुसूची के अंदर किया गया है। अगर बात करूं सातवीं दोस्तों अनुसूची जो है केंद्र और राज्य के बीच शक्ति का जो बंटवारा है दोस्तों, संघ सूची, समवर्ती सूची, राज्य सूची जो है इनका उल्लेख ध्यान रखिए सातवीं दोस्तों अनुसूची के अंदर किया गया है। आठवीं दोस्तों जो अनुसूची है इसमें दोस्तों 22 भाषाओं का उल्लेख जो है, भाषाओं का उल्लेख आठवीं अनुसूची में। मूल संविधान में दोस्तों ये अंतिम अनुसूची थी। अगर पूछो दोस्तों आपसे प्रारंभ में दोस्तों कितनी भाषाएं करना, प्रारंभ में दोस्तों आपके केवल 14 भाषाएं थी। फिर दोस्तों आपके ध्यान रखिए 8 दोस्तों नई भाषाएं जो है फिर दोस्तों जोड़ी गई। उसके बाद में याद करो 21वां संविधान संशोधन दोस्तों सिंधी भाषा जोड़ी गई। अगर पूछे आपसे इकहत्तरवां संविधान संशोधन 71 दोस्तों नोट कीजिएगा नेपाली, मणिपुर, कोंकणी। और बात करो दोस्तों आपसे 92 संविधान संशोधन ध्यान रखिए आपके दोस्तों चार भाषाएं बोडो, डोंगरी, संथाली और दोस्तों मैथिली। तो ध्यान रखिए 21वां संविधान संशोधन सिंधी दोस्तों, इकहत्तरवां संविधान संशोधन आपके नेपाली, मणिपुर, कोंकणी और दोस्तों बानवेवां संविधान संशोधन 92 छापरा दोस्तों आपके बोडो, डोंगरी, संथाली और दोस्तों मैथिली। कुल मिलाकर दोस्तों वर्तमान में 22 दोस्तों भाषाएं संविधान के अंदर आठवीं अनुसूची के अंदर है। अगर दोस्तों पूछूं आपसे पहले संविधान संशोधन के द्वारा नवी दोस्तों जो अनुसूची है वो भारत के संविधान के अंदर जोड़ी जाती है दोस्तों, और भूमि सुधार संबंधी जो उल्लेख है वो इसके अंदर किए गए। पहला दोस्तों संविधान संशोधन उन्नीस में हुआ था। इसके बाद दोस्तों नोट करना, दसवीं दोस्तों जो अनुसूची है, बावनवां संविधान संशोधन दोस्तों, इसके द्वारा ध्यान रखिए दल बदल दोस्तों संबंधी जो प्रावधान है वो इसके अंदर किए गए हैं। ग्यारहवीं दोस्तों जो अनुसूची है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन है तो दोस्तों 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से लागू हुआ। पंचायती राज दोस्तों लोकल गवर्नेंस ध्यान रखिए इससे संबंधित है दोस्तों। और पूछे आपसे ग्यारहवीं दोस्तों अनुसूची जो है इसमें कुल मिलाकर दोस्तों कितने विषय हैं, उनतीस छापना इसके अंदर विषय है। और बारहवीं दोस्तों अनुसूची छापिएगा नगर निकाय दोस्तों इसका जो प्रावधान है ये चौहत्तरवां संविधान संशोधन है, ग्यारहवीं दोस्तों पंचायत से संबंधित है और बारहवीं दोस्तों छापिएगा नगर निकाय से संबंधित है। इसके बाद दोस्तों भारत के जो महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं, अनुच्छेद दोस्तों एक राज्य और दोस्तों यूटी जो है इसका उल्लेख ध्यान रखिए अनुच्छेद दोस्तों एक के अंदर किया गया है। अनुच्छेद दोस्तों पांच से ग्यारह छापना दोस्तों नागरिकता का जो उल्लेख है ध्यान रखिएगा अनुच्छेद दोस्तों पांच से ग्यारह के अंदर है। विधि के समक्ष समान दोस्तों नोट करना आर्टिकल 14 समानता का दोस्तों अधिकार, विधि का स्वतंत्रता, रूल ऑफ लॉ ध्यान रखिए आर्टिकल दोस्तों 14 है। अगर पूछूं आपसे छुआछूत का दोस्तों जो अंत जो है ये आर्टिकल नंबर दोस्तों 17 के अंदर किया गया है। उपाधियों का दोस्तों जो अंत छापना ये आर्टिकल नंबर दोस्तों 18 के अंदर है। आर्टिकल 19 वन ए बड़ा महत्वपूर्ण दोस्तों विचार और अभिव्यक्ति जो है इसकी दोस्तों फ्रीडम जो है ये आर्टिकल दोस्तों 19 वन ए के अंदर की गई है। अगर दोस्तों बात करूं आर्टिकल नंबर दोस्तों 21 है प्राण और दैहिक दोस्तों फ्रीडम जो है इसका जो अधिकार दोस्तों आर्टिकल नंबर 21 के अंदर है। अगर पूछे आर्टिकल नंबर दोस्तों 21 ए छियासीवां संविधान संशोधन नोट करना दोस्तों शिक्षा का जो अधिकार है वो दोस्तों मौलिक अधिकार बनाया गया। अगर पूछे दोस्तों आर्टिकल नंबर 24 छापी का दोस्तों शोषण के विरुद्ध दोस्तों अधिकार जो है ये आर्टिकल नंबर दोस्तों 24 के अंदर है। और दोस्तों अंतःकरण की स्वतंत्रता दोस्तों अगर पूछे आपसे दोस्तों रिलीजियस फ्रीडम जो है ये आर्टिकल नंबर दोस्तों 25 के अंदर है। व्यक्ति कोई भी धर्म दोस्तों अपनाए ये उसकी दोस्तों फ्रीडम है। आर्टिकल नंबर 32 डॉक्टर भीमराव दोस्तों अंबेडकर जी ने इसे संविधान की आत्मा कहा। संवैधानिक उपचारों का जो अधिकार है आर्टिकल नंबर 32 दोस्तों अगर हमारे मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होता है दोस्तों तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो गारंटी दोस्तों हमें देता है पांच प्रकार की रिट जारी करके। आर्टिकल नंबर 37 छापना दोस्तों डीपीएसपी अप्रवर्तनीय, मतलब डीपीएसपी का अगर उल्लंघन हुआ तो आप दोस्तों कोर्ट में नहीं जा सकते, यह आर्टिकल नंबर 37 में लिखा हुआ है। आर्टिकल नंबर दोस्तों 38 छापेगा लोक कल्याणकारी दोस्तों राज्य जो है, अगर पूछे आपसे कौन सा आर्टिकल नंबर 38 दोस्तों। और निःशुल्क विधिक सहायता दोस्तों फ्री लीगल एड जो है ये आर्टिकल नंबर 39 ए बयालीसवां संविधान संशोधन। ग्राम पंचायत दोस्तों थाने की जगह गठन है ये आर्टिकल नंबर दोस्तों के अंदर किया गया है। यूनिफॉर्म सिविल कोड दोस्तों, समान दोस्तों सिविल संहिता, यह आर्टिकल नंबर 44 के अंदर है। अगर दोस्तों पोषण है संबंधित दोस्तों अधिकार जो है वो आर्टिकल नंबर दोस्तों 47 के अंदर दिए गए। कार्यपालिका और दोस्तों न्यायपालिका जो है इनका दोस्तों पृथक्करण जो है ये आर्टिकल नंबर 50 में, और दोस्तों अंतरराष्ट्रीय शांति की स्थापना भारत की दोस्तों विदेश नीति जो है वो आर्टिकल नंबर इक्यावन में। आर्टिकल दोस्तों इक्यावन है छापेगा। मौलिक दोस्तों कर्तव्य जो है फंडामेंटल दोस्तों ड्यूटी जो है वो आर्टिकल नंबर इक्यावन है दोस्तों। बयालीसवां संविधान संशोधन है 1976 सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर। अगर दोस्तों आर्टिकल नंबर बावन पूछूं आपसे, भारत का दोस्तों एक राष्ट्रपति होगा आर्टिकल नंबर 52, उसके पास में कार्यपालिका शक्ति दोस्तों होंगे आर्टिकल नंबर 53, उसका जो चुनाव दोस्तों वो निर्वाचक मंडल के द्वारा होगा आर्टिकल नंबर 54 दोस्तों। उसके जो विधि होगी निर्वाचन की वो होगी दोस्तों एकल संक्रमणीय मत पद्धति पीआर विद दोस्तों एसटीवी पॉलिसी निर्वाचन विधि ध्यान आर्टिकल नंबर 55 दोस्तों। कार्यकाल ध्यान रखिए आर्टिकल नंबर 56 के अंदर दोस्तों कार्यकाल लिखा हुआ है जो कि पांच वर्ष दोस्तों होने वाला है। शपथ दोस्तों लिखिए आर्टिकल नंबर 60 के अंदर शपथ दोस्तों, और आर्टिकल नंबर दोस्तों इकसठ जो है इसमें महाभियोग दोस्तों इंपीचमेंट जो है इसका उल्लेख किया गया है। शपथ की दोस्तों बात करूं मैं आपसे, भारत के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है वो शपथ दोस्तों राष्ट्रपति जी को दिलाते हैं। इसके बाद दोस्तों बात करूं आर्टिकल नंबर 63 छापेगा, भारत का दोस्तों एक उपराष्ट्रपति होगा 63 के अंदर है, और जो उपराष्ट्रपति है दोस्तों ये राज्यसभा का दोस्तों पदेन सभापति होगा, ये 64 के अंदर लिखा हुआ है। आर्टिकल नंबर दोस्तों 71 पूछूं आपसे, कोई भी दोस्तों विवाद हुआ, अगर दोस्तों कोई भी राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति चुनाव में कोई विवाद होता है ध्यान रखना दोस्तों सुप्रीम कोर्ट उसका निपटारा करने वाला है। 72 दोस्तों नोट करना, अगर पूछे बहत्तर दोस्तों आर्टिकल क्षमादान जो है राष्ट्रपति के पास क्षमादान की शक्ति है दोस्तों, मृत्यु दंड को भी माफ कर सकता है कौन, राष्ट्रपति। आर्टिकल नंबर 76 छापे दोस्तों अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी पूछूं आपसे, या आर्टिकल नंबर 76 दोस्तों भारत सरकार का सबसे बड़ा जो वकील दोस्तों वो महान्यायवादी आर वेंकट रमनी वर्तमान में। संयुक्त दोस्तों बैठक की बात तो ज्वाइंट सिटिंग लिखिएगा आर्टिकल नंबर दोस्तों 108 जो है ज्वाइंट सिटिंग अब तक दोस्तों केवल तीन बार जो है ज्वाइंट सिटिंग हुई है। आर्टिकल नंबर दोस्तों 110 छापिएगा, धन विधेयक का दोस्तों उल्लेख कहां पर है, आर्टिकल नंबर दोस्तों 110 के अंदर धन विधेयक का उल्लेख है। अगर पूछते दोस्तों आपसे आर्टिकल नंबर 112 जिसे दोस्तों हम बजट कहते हैं ना, वार्षिक वित्तीय दोस्तों विवरण ध्यान रखिएगा, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है या आर्टिकल नंबर दोस्तों 112 के अंदर लिखा हुआ है दोस्तों। आर्टिकल नंबर 123 छापिए, राष्ट्रपति दोस्तों अध्यादेश जो है या आर्टिकल नंबर 123 दोस्तों। आर्टिकल नंबर 213 तो नोट करना आपके राज्यपाल का अध्यादेश है। अगर दोस्तों पूछूं आपसे सुप्रीम कोर्ट के दोस्तों जज जो है कितने उसमें दोस्तों न्यायाधीश होंगे, कितना दोस्तों कार्यकाल होगा, कौन दोस्तों अपॉइंट करेगा, किस प्रकार शपथ लेंगे दोस्तों, किस प्रकार उन्हें हटाया जाएगा, ये सब आर्टिकल नंबर 124 के अंदर लिखा हुआ है। 124 के अंदर सुप्रीम कोर्ट दोस्तों एक अभिलेख न्यायालय होगा, यह आर्टिकल नंबर एक उनतीस में लिखा हुआ है। और राष्ट्रपति जो है दोस्तों सुप्रीम कोर्ट से परामर्श ले सकता है दोस्तों और सुप्रीम कोर्ट परामर्श दे सकता है, ये दोस्तों आर्टिकल नंबर 43 के अंदर लिखा हुआ है। अगर पूछो दोस्तों आपसे सीएजी कैग दोस्तों कंप्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल जो है, ये आर्टिकल नंबर दोस्तों 148 जो है गिरीश चंद्र मुर्मू दोस्तों इसके बारे में उल्लेख है। आर्टिकल नंबर दोस्तों 153 जानेगा राज्य में दोस्तों एक राज्यपाल भी होगा, ये दोस्तों लिखिए राज्यपाल संबंधित आर्टिकल नंबर एक सौ तिरपन दोस्तों। राज्यपाल के पास में क्षमादान की शक्ति है, लेकिन दोस्तों मृत्युदंड और मार्शल लॉ को मृत्युदंड और दोस्तों मार्शल लॉ को आपके माफ नहीं कर सकता आर्टिकल नंबर 161 के अंदर। अगर पूछो दोस्तों आपसे केंद्र में होता है दोस्तों अटॉर्नी जनरल आर्टिकल नंबर 76 दोस्तों, और राज्य में छापना दोस्तों वो होता है आपके ध्यान रखिएगा एडवोकेट जनरल दोस्तों महाधिवक्ता आर्टिकल नंबर 165। अध्यादेश की शक्ति दोस्तों वहां 123 दोस्तों नोट करना है, यहां पर है 213, ठीक है। इसके बाद दोस्तों हाई कोर्ट, वहां दोस्तों 124 में सुप्रीम कोर्ट और यहां दोस्तों 214 छापी दोस्तों हाई कोर्ट है। और दोस्तों हाई कोर्ट ध्यान रखना एक दोस्तों अभिलेख न्यायालय 215 दोस्तों लिखिए आर्टिकल नंबर 215 के अंदर दोस्तों। इसके बाद देखिए आर्टिकल नंबर 226 दोस्तों रिट जारी करने का अधिकार हाई कोर्ट के पास दोस्तों, ये आर्टिकल नंबर 226 दोस्तों। इसके बाद देखिए आर्टिकल नंबर 243 से 243 दोस्तों ओ जो है तिहत्तरवां संविधान संशोधन दोस्तों पंचायती राज संबंधित है, ये भी आपको थोड़ा ध्यान रखना है दोस्तों। आर्टिकल नंबर 239 दोस्तों ए ध्यान रखना दिल्ली के बारे में दोस्तों इसमें लिखा हुआ है। और दोस्तों 69 संविधान संशोधन दिल्ली से संबंधित है। आर्टिकल नंबर दोस्तों 246 ए जीएसटी का दोस्तों जो उल्लेख है 101वां संविधान संशोधन है, जीएसटी दोस्तों समवर्ती सूची पर लगने वाला टैक्स है दोस्तों। आर्टिकल नंबर दोस्तों लिखिएगा 263 दोस्तों इंटर स्टेट काउंसिल जो है अंतरराज्य दोस्तों परिषद जो है इसका हेड दोस्तों खुद प्रधानमंत्री होता है, आर्टिकल नंबर 263 है। आर्टिकल नंबर दोस्तों 266 छापना दोस्तों आर्टिकल नंबर दो सौ छियासठ दोस्तों संचित निधि जो है कंसोलिडेटेड फंड दोस्तों इसका उल्लेख आर्टिकल नंबर 266 के अंदर किया गया है। आकस्मिक दोस्तों निधि जो है नोट करना ये दोस्तों संसद के हाथ में होती है दोस्तों, और ये छापेगा ये दोस्तों आकस्मिक जो निधि है वो राष्ट्रपति के दोस्तों पास होती है। आर्टिकल नंबर 267 प्राकृतिक दोस्तों आपदाओं में इसका उपयोग करते हैं दोस्तों। इसके बाद देखिए आर्टिकल नंबर 280 दोस्तों वित्त आयोग का जो उल्लेख है आर्टिकल नंबर 280 में पंद्रहवां दोस्तों छापिएगा एन के सिंह। अगर दोस्तों बात करूं मैं आपसे संपत्ति का अधिकार दोस्तों पहले मौलिक अधिकार था, चौवालीसवें संविधान संशोधन से उसे दोस्तों वहां से निकाल करके विधिक दोस्तों अधिकार बनाया गया और छाप लेना आर्टिकल नंबर 300 है दोस्तों संपत्ति का अधिकार दोस्तों इसमें शामिल किया गया। आर्टिकल नंबर थ्री थ्री वन फाइव दोस्तों छापेगा यूपीएससी का जो उल्लेख दोस्तों यह आर्टिकल नंबर 315 के अंदर किया गया है। निर्वाचन दोस्तों आयोग जो है आर्टिकल नंबर 324 दोस्तों निर्वाचन आयोग है। इसके बाद दोस्तों आर्टिकल नंबर 338 दोस्तों 338 जो है national commission for schedule caste 338 में। फिर दोस्तों नवासीवां संविधान संशोधन होता है दोस्तों national commission for schedule tribe दोस्तों 338 ए के अंदर आता है। आर्टिकल नंबर दोस्तों 343 छापेगा, राजभाषा दोस्तों हिंदी होगी, इसका उल्लेख दोस्तों आर्टिकल नंबर 343 के अंदर किया गया दोस्तों। राष्ट्रीय आपात तीन सौ बावन दोस्तों, राष्ट्रपति शासन स्थापना दोस्तों 356 है। और पूछो दोस्तों आपसे वित्तीय जो आपात है वो आर्टिकल नंबर 360 जो है ये दोस्तों वित्तीय आपात है। आर्टिकल नंबर थ्री सिक्स दो सौ एट जो है संविधान संशोधन दोस्तों अगर पूछे भाग 20 के अंदर दोस्तों ये आपके आर्टिकल नंबर 368 के अंदर उल्लेख है। और जम्मू कश्मीर दोस्तों आर्टिकल नंबर 370 दोस्तों नोट करना, जम्मू कश्मीर के बारे में दोस्तों जो वर्तमान में ध्यान रखिए दोस्तों, ये वर्तमान में इसका कुछ भाग जो है वो समाप्त दोस्तों हो चुका है। आइए दोस्तों मेरी मेहनत को बेकार मत जाने देना दोस्तों, अनुसूची और अनुच्छेद जो है वो मैंने आपको एक साथ दोस्तों फिर अलग से एक वीडियो बनाकर समझाए हैं, इसको ढंग से दोस्तों एक दो बार पढ़ना पक्का दोस्तों आपको याद होने वाला है। चलिए चलते दोस्तों आज की अति महत्वपूर्ण क्लास phool patti wali class में आप सभी का दिल खोल करके स्वागत है।
स्टार्ट। हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात मेरे शेर शेरनी उत्कर्ष परिवार में आप सभी का दिल खोलकर स्वागत है। लग चुकी है तलब मंजिल की, अब खुद को आग में झोंकना होगा। ये ठोकरें कहती है मारा जाएगा, हौसला कहता है देख लेंगे। सबसे पहले तो आप सभी को नवरात्रों की हार्दिक शुभकामनाएं। आज से नवरात्रि स्टार्ट होने जा रहे हैं और माता रानी आप सभी के सपनों को पूरा कर सके, आपको इतनी ताकत दे कि आप अपने पड़ोसी को उसकी औकात दिखा सको। बोलो बांके बिहारी लाल की जय। बिल्कुल आशीष, अनिकेत, रमेश, गुंजन, गोपी, राजेंद्र, सत्यमेव जयते, सोनू, राजेश, दीक्षांत, सुशील, अंचल, सभी का स्वागत है। आइए शुरुआत करते हैं क्लास की। और तुम तो मेरे मांझी और जब तोड़ोगे नहीं छोड़ने वाले तुम हो भी नहीं, है ना। देखिए महत्वपूर्ण क्लास होने वाली है 9 अप्रैल 2024।
दैनिक समसामयिकी की सभी प्रकार की परीक्षाओं को नेस्तनाबूद करने के लिए अति महत्वपूर्ण। सुनिए आज की महत्वपूर्ण सुर्खियां। रक्षा संबंधों को बढ़ावा देने के लिए पहला यूएस जापान फिलीपींस शिखर सम्मेलन वाशिंगटन में हुआ प्रारंभ। भारत की समुद्री सुरक्षा एजेंसियों ने लक्षद्वीप में आयोजित किया तटीय सुरक्षा अभ्यास सागर कवच। महाराष्ट्र के मिराज में बने सितार और तानपुरा को मिला जीआई टैग। विप्रो ने श्रीनिवास पल्लिया को अपना नया सीईओ किया नियुक्त। आईआईटी मद्रास में हुआ छठा अंतर्राष्ट्रीय रैपिड फिडे रेटेड शतरंज टूर्नामेंट। सैम पित्रोदा की नई पुस्तक द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी का हुआ विमोचन। पंजाब ने चुनाव संबंधी जानकारी के लिए बूथ राब्ता वेबसाइट की लॉन्च। टीसीएस वर्ल्ड 10,000 के लिए ओलंपिक चैंपियन वैलेरी एडम्स को अंतर्राष्ट्रीय इवेंट एम्बेसडर किया गया नामित। उत्तराखंड सरकार ने हिमालय में ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट फ्लड की निगरानी के लिए दो विशेषज्ञों के पैनल किया गया गठित। एनटीपीसी ने 220 मेगावाट की बिहार की बरौनी स्टेज फर्स्ट परियोजना को किया स्थायी रूप से बंद। तमिलनाडु के मंडपम में भारतीय तटरक्षक बल ने किया जलीय केंद्र का शुभारंभ। आज का मोटिवेशन कोट जो आपको ऊर्जावान बनाएगा, चेहरे पर मुस्कान लेकर आएगा और माँ तेरे पसीने की हर बूंद को मतलब चमकाऊंगा, सपने बड़े देखना माँ, मतलब शेर से नहीं दिखलाएगा। सुनिएगा आज का मोटिवेशन कोट, मंजिल कितनी भी दूर क्यों ना हो मगर लक्ष्य मेरा अर्जुन के तीर सा हो। मंजिल कितनी भी दूर क्यों ना हो मगर लक्ष्य मेरा अर्जुन के तीर सा हो। कमजोरियां मुझमें चाहे कितनी भी क्यों ना हो, कमजोरियां मुझमें चाहे कितनी भी क्यों ना हो, मगर हौसला सीमा पर खड़े वीर सा होना चाहिए। कमेंट बॉक्स में केवल जय हिंद सुनना चाहिए कि मेरा, मेरे अंदर कितनी भी कमियां क्यों ना हो, बस मेरा लक्ष्य जो है वो अर्जुन के तीर सा हो। और चाहे कुछ भी हो जाए, जो मेरा जो दृढ़ निश्चय है, तो जो मेरी हौसला जो है मेरा, वो सीमा पर खड़े वीर सा होना चाहिए। आंधी तूफान बारिश कोई भी आपदा क्यों ना हो, वो हमेशा सीमा पर खड़ा रहता है, अपनी जान की बाजी लगाता है। उसी प्रकार मैं भी अपने सपनों को पूरा करने के लिए, चाहे मुझे नींद क्यों ना आए, चाहे मौसम अच्छा क्यों ना हो रहा हो, पर मुझे पढ़ना है तो मतलब पढ़ना है, और जब तक सफल नहीं होऊंगा तब तक अपने प्रयास को लगातार जारी रखने वाला हूं, ठीक है। और ना संघर्ष ना तकलीफ तक खाक मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, महत्वपूर्ण सवाल आपको ध्यान रखना है। देखिए हाल ही में पहला यूएस जापान फिलीपींस शिखर सम्मेलन जो है अभी दोस्तों हाल ही में कहां पर हुआ है, ठीक है, किस किस के बीच में हुआ है ये सम्मेलन जो है आपके, वो एक तो यूएसए, एक जापान आया इसके अंदर, और साथ में कौन है, साथ में फिलीपींस है, ठीक है। यह तीन देश मिलकर जो आपस में इन देशों ने अभी हाल ही में क्या करा है, अभी हाल ही में इन्होंने अपना पहला शिखर सम्मेलन जो है वो आयोजित किया है, ठीक है। तो यूएसए, जापान और फिलीपींस जो है इनका पहला शिखर सम्मेलन जो है, मतलब आपस में मिलकर इन्होंने बातचीत की है। तो पहला शिखर सम्मेलन जो है कहां पर हुआ है अभी हाल ही में, वाशिंगटन डीसी जो है यहाँ पर हुआ है, यह भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जो कि कहाँ पर है, जो कि आपके अमेरिका की राजधानी है, यहाँ पर अभी हाल ही में आयोजित हुआ है। तो अमेरिका, जापान और फिलीपींस के बीच में पहला शिखर सम्मेलन जो है वाशिंगटन डीसी के अंदर हुआ है, यूएसए के अंदर आयोजित हुआ है, ठीक है। जिसमें दोस्तों पूछूं आपसे, इसमें जो अमेरिका है आपके छापना सो, तो यूएसए इसकी तरफ से कौन आया आपके, इसकी तरफ से व्हाइट हाउस में कौन है, जो बाइडन साहब है, आप जानते हो, जो कि यहाँ के राष्ट्रपति है, ठीक है। जापान पूछूं आपसे कौन आए, जापान जो पीएम है आपके, जिनका नाम क्या है, इनका नाम फूमियो किशिदा है, ये भी आपको याद होगा, ठीक है। मुद्दा इस बात का है, अभी दोस्तों हाल ही में जो फिलीपींस है, इस फिलीपींस का पूछूं आपसे, फिलीपींस जो है यहाँ के नए राष्ट्रपति अभी हाल ही में कौन अपॉइंट हुए आपके, अरे फिलीपींस के नए राष्ट्रपति कौन अपॉइंट हुए आपके, फर्डिनेंड मार्कोस जो है वो अभी हाल ही में अपॉइंट हुए, ठीक है। तो फर्डिनेंड मार्कोस जो है, फर्डिनेंड मार्कोस जो है ये अभी हाल ही में अपॉइंट हुए हैं, तो इन्होंने भी इसमें भाग लिया है, ठीक है। अब दोस्तों ये तीनों देश जो है ना, अमेरिका, जापान और फिलीपींस, इन्होंने ये तो कहा है कि हम क्यों मिल रहे हैं आपके, इन्होंने कहा है कि हम जो है, जो हमारा रक्षा, जो हमारा डिफेंस आपके संबंध जो है इनको मजबूत करने के लिए, क्या डिफेंस और रिलेशंस हैं इनको मजबूत करने के लिए आपस में मिल रहे हैं। पर दोस्तों इसका उद्देश्य मैं बताऊं क्या है आपका, इसका उद्देश्य क्या है, चीन को काउंटर करना। ये तीनों ही देश जो है ना, अमेरिका, जापान, फिलीपींस, तीनों की चीन से बिल्कुल नहीं बनती है, ठीक है। ये दोस्तों क्यों नहीं बनती है आपके, इसका तो प्रतिद्वंदी कौन है, चीन है ना, इसकी क्यों नहीं बनती है, इसका पुराना दुश्मन चीन है, ठीक है। और जो फिलीपींस है आपके सो, जो साउथ चाइना सी है, उसमें चीन खूब परेशान करता है इस देश को। तो ये तीनों देश जो है आपके, जो तीनों देश जो है इनकी चीन से बिल्कुल नहीं बनती है। तो चीन को, किसको, चीन को जो है, चीन को प्रतिसंतुलित करने के लिए, चीन को काउंटर करने के लिए छापना, ये तीनों देश जो है आपस में मिलकर क्या कर रहे हैं आपके, आपस में मिलकर के शिखर सम्मेलन कर रहे हैं, ये आपको छापना है। और जो साउथ चाइना सी सो, अभी इन तीनों ने क्या करा आपके, और साथ में इन्होंने, साथ में इन्होंने जो दक्षिणी चीन सागर है वहां पर अभ्यास भी किया है, ठीक है। जो साउथ चाइना सी है यहां पर इन्होंने आपके अभी हाल ही में अभ्यास भी किया है, यह भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो कहां पर हुआ ये, वाशिंगटन के अंदर हुआ है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर है, यहां पर इसको आयोजित किया गया है। यहां पर तीन ऑप्शन और है, ठीक है। देखिएगा, एक तो मनीला बेटा है, तो मनीला आपके, अरे मनीला किसकी राजधानी है, मनीला जो है छापना, जो फिलीपींस जो है इसकी राजधानी, ठीक है। कभी आपसे ये पूछ लेना कि जो साउथ चाइना सी है आपके, जो साउथ चाइना सी है, यहाँ दोस्तों विवाद किस चीज का आपके, यहां पर विवाद किसका है? यहां पर विवाद जो है वो नाइन डैश लाइन किसका है? जो नाइन डैश लाइन इसका विवाद सो मतलब चीन ये बोलता है कि साउथ चाइना सी जो है इसका अधिकांश हिस्सा उसका हिस्सा है। बाकी दोस्तों जो आपके फिलीपींस है, वियतनाम है, वो देश इस बात को नहीं मानते हैं। वो कहते हैं कि इसके अंदर हमारी भी आपके जो टेरिटरी हमारी भी लगती है, इसलिए हमारा भी हिस्सा है, पर चीन इसको नहीं मानता, ठीक है। चीन का दावा है कि जो नाइन डैश लाइन आपके अधिकांश हिस्सा उसका हिस्सा है, विवाद इसी चीज का है, ठीक है। तो फिलीपींस की राजधानी मनीला है। मनीला पूछूं आपसे कौन से द्वीप पर छापना, यह है लुजोन द्वीप पर। किस पर है? जो लुजोन आइलैंड है इसके ऊपर आपका मनीला हो गया, ठीक है। और यहीं पर पूछूं आपसे, यहीं पर एक अवार्ड मिलता है जिसका नाम क्या है? रेमन मैग्सेसे अवार्ड जो है वो यहीं प्रदान करते हैं। यह भी आपको ध्यान रखना है, जिसे हम क्या बोलते हैं, जिसे हम एशिया का नोबेल पुरस्कार बोलते हैं, ठीक है। अगर आपसे सवाल पूछ लूं यहां पर कि रेमन मैग्सेसे अवार्ड पाने वाले पहले भारतीय कौन थे और नवीनतम भारतीय कौन है, बताओ। पहले भारतीय कौन थे और लेटेस्ट पूछूं आपसे नवीनतम जो है वो कौन है, वो आपको छापना है, ठीक है। सर, अगला पॉइंट आपके टोक्यो पूछूं आपसे, टोक्यो राजधानी किसकी है? जापान की राजधानी टोक्यो हो गई आपके, और येन जो है छापना, येन जो है वो यहाँ की मुद्रा है, ठीक है। और जो सियोल पूछूं आपसे, सियोल जो है साउथ कोरिया जो है इसकी राजधानी सियोल है। और लिखना पूछे आपसे वॉन जो है वो यहाँ की करेंसी आप जानते हो, ठीक है। सवाल मैंने आपसे ये पूछा है कि रेमन मैग्सेसे अवार्ड जो है इसको पाने वाले पहले भारतीय कौन से हो? हाँ लिखना विनोबा भावे जो है ये पहले भारतीय थे। इनके बारे में दो क्वेश्चन इतिहास में खूब पूछता है एग्जाम वाला आपसे। एक तो भूदान आंदोलन, कौन सा? एक तो भूदान आंदोलन पूछे आपसे, शुरू करने वाले कौन थे आपके? वो विनोबा भावे थे। और इसके अलावा पूछूं आपसे पहले व्यक्तिगत सत्याग्रही कौन थे, वो भी यही थे। ये दोनों सवाल एग्जाम में खूब आते हैं आपके सामने ना, तो इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब मुद्दा दोस्तों इस बात का है कि नवीनतम पूछूं आपसे कौन है, नवीनतम छापना डॉक्टर रवि कन्नर जो है इनको भी प्राप्त हुआ है तेईस के अंदर जो छापना। और ये फेमस क्या है, ये फेमस ऑन्कोलॉजिस्ट है, फेमस कैंसर रोग विशेषज्ञ है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये सारी बातें आपके सामने अति महत्वपूर्ण होंगे कंटेंट के हिसाब से। तीनों की फोटो आपके सामने, फूमियो किशिदा जापान के प्रधानमंत्री हैं, इधर बात करूं आपसे ये बाइडेन साहब हो गए हैं, और ये कौन आपके, यह जो है आपके सामने कौन है, ये हमारे फर्डिनेंड जो है फिलीपींस वाले आपके सामने। अब दोस्तों पूछे आपसे यहां पर देखिएगा, हाल, अभी हाल ही में भारत की पहली टू प्लस टू वार्ता जो है किस देश के साथ में हुई है, ठीक है। भारत की फर्स्ट हुई है उस देश सामने आपके, वो देश है आपका ब्राजील, ठीक है। अभी दोस्तों हाल ही में इंडिया ब्राजील के बीच में टू प्लस टू वार्ता का आयोजन किया गया है, ठीक है। और ब्राजील पूछूं आपसे जी ट्वेंटी जो है छापना, इसका 24 में होस्ट कौन होने वाला है? ब्राजील होगा। 23 में तो हम इसके होस्ट थे, ठीक है। विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना किस सम्मेलन से होती है? 1944 में एक सम्मेलन होता है जिसका नाम था ब्रेटन वुड्स सम्मेलन, इसका नाम था, जो कि यूएसए के अंदर होता है, इसके द्वारा इसकी स्थापना होती है, ठीक है। और पूछूं आपसे इन दोनों क्या बोलते हैं? इन दोनों को जुड़वा बहन भी कहते हैं हम लोग आपके। और लिखना दोनों का मुख्यालय का है वाशिंगटन डीसी जो है, यहां पर दोनों का मुख्यालय, ठीक है। वाशिंगटन डीसी छापना, यहां पर मुख्यालय दोनों का, ये भी आपका नोट करना है। जो मनीला जो है पूछूं आपसे, मनीला में किसका मुख्यालय है? जो एडीबी है छापना, जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है और जो अंतरराष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र है, ये दोनों कहां पर आपके? यह दोनों जो है वो मनीला के अंदर है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो मैंने पूछा आपसे जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है और जो चावल अनुसंधान केंद्र है वो मनीला के अंदर है ना। और वाशिंगटन डीसी पूछूं आपसे, वर्ल्ड बैंक और जो आईएमएफ है इन दोनों की स्थापना कहां पर होती है? इस सम्मेलन के अंदर होती है और मुख्यालय इसका यहां पर नोट करना, ठीक है। जो वर्ल्ड बैंक पूछूं आपसे, इसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है ये आपको बताना है, ठीक है। छापिएगा आप लोग, है ना। मालाबार अभ्यास किन देशों के मध्य होता है? चीन को काउंटर करने के लिए अभ्यास जो है वो America Japan, America Japan, India और ऑस्ट्रेलिया जो है इसके बीच में ये अभ्यास होता है, ठीक है। और हम जानते हैं इन चार देश को हम क्या बोलते हैं, इन्हें हम क्वाड भी कहते हैं ना, इन्हें हम क्वाड भी कहते हैं, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। तो मालाबार अभ्यास इन चार के बीच में होता है, अमेरिका जापान इंडिया ऑस्ट्रेलिया, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। आगे देखिएगा, एआई सेफ्टी के लिए पूछूं आपसे, अभी हाल ही में आपके पहला सम्मेलन कहां दोस्तों होता है? ये आपके ब्लेचले के अंदर होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम ब्लेचले डिक्लेरेशन बोलते हैं, यह भी आपको नोट करना है, क्योंकि इंग्लैंड के अंदर हुआ है, ठीक है। तो ब्लेचले के अंदर पहली बार जो है एआई सेफ्टी कंसर्न को लेकर के सम्मेलन आयोजित किया गया। अजय बंगा छापना, कौन वर्तमान में निर्विरोध अध्यक्ष कौन बनते हैं? अजय बंगा साहब बनते हैं, यह भी आपको नोट करना है, ठीक है। अब एआई सेफ्टी की बात करूं आपसे, ब्लेचले आपका ठीक आंसर है, नोट कीजिए, है ना। क्वेश्चन नंबर दो देखिएगा, अप्रैल 24 में भारत की समुद्री सुरक्षा एजेंसियों ने तटीय सुरक्षा अभ्यास सागर कवच पूछूं आपसे, इसका आयोजन कहां पर किया है, ठीक है। सवाल पूछ रहा है सागर कवच जो है इसका आयोजन कहां पर हुआ है, ठीक है। अभी दोस्तों हाल ही में सागर कवच जो छापना, इसका जो आयोजन हुआ है वो हुआ है लक्षद्वीप के अंदर, इसलिए बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, कहां पर हुआ है बेटा? लक्षद्वीप के अंदर जो है इसका आयोजन किया गया है, ठीक है। और अगर दोस्तों पूछूं आपसे इसका आयोजन क्यों किया गया छापना? इसका जो आयोजन आपके, उसका उद्देश्य है समुद्री सुरक्षा जो है इसको बढ़ावा देना जो है वो इसका उद्देश्य है, ठीक है। और अगर पूछूं आपसे कि भाई आयोजन करने वाला कौन सा, आयोजन करने वाला भारत में जितनी भी जो समुद्र है आपके, जो उसकी सिक्योरिटी के लिए जो एजेंसी हमारे पास में, चाहे इंडियन कोस्ट गार्ड हो, चाहे नेवी दोस्तों आपके, चाहे समुद्री पुलिस हो, जितनी भी हमारी सिक्योरिटी एजेंसी है वो सब मिलकर लिखना, लिखना समुद्री जो सुरक्षा एजेंसी जो है हमारी, इन्होंने मिलकर इसका आयोजन किया है, यह भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसमें लिख लीजिए जैसे नेवी हो गया हमारा, इसके अलावा जो हमारा इंडियन जो कोस्ट गार्ड हो गया छापना, जो हमारा इंडियन कोस्ट गार्ड है वो हो गया, और इसके अलावा पूछूं आपसे, इसके अलावा हमारी समुद्री पुलिस हो चुकी है, ये सब इसमें शामिल है, यह भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो सागर कवच अभ्यास का आयोजन किया गया है, लक्षद्वीप के अंदर ये अभ्यास जो है वो आयोजित हुआ है, ये सब इसमें भाग लेने वाले, ठीक है। इसका जो पहला संस्करण था ना वो अभी मार्च के महीने में कहां पर हुआ था, जिसका फर्स्ट संस्करण था छापना, जो पहला संस्करण इसका था, जो फर्स्ट संस्करण था वो अभी हाल ही में कहां पर हुआ है, अभी हाल ही में जो मार्च का महीना है इसके अंदर छापना कहां पर हुआ है, केरल और माहे के अंदर। कहां? केरल और माहे के अंदर जो है वो आयोजित हुआ है। अब आप में से कौन बताएगा ये माहे जो है वो किसका हिस्सा है, छाप के बताओ माहे किसका हिस्सा है। तो हमारा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी आंसर हो गया हमारा, लक्षद्वीप हमारा ठीक आंसर, ठीक है। अभी दोस्तों कुछ दिनों पहले आपको अगर याद हो तो याद कीजिएगा, अंडमान निकोबार की राजधानी कौन सी है, पोर्ट ब्लेयर, ठीक है। और यहां पर कौन सा अभ्यास हुआ था, अरे याद करो सी डिफेंडर्स अभ्यास, कौन सा हुआ था आपके, सी डिफेंडर्स अभ्यास जो है वो यहां हुआ था, जो कि इंडिया और यूएसए के बीच में हुआ था। यह भी मैंने आपको लिखवाया था, ठीक है। याद होगा आपको कि भारत और यूएसए के बीच में पोर्ट ब्लेयर के अंदर आपके सी डिफेंडर्स अभ्यास का आयोजन किया गया था, ठीक है। हाँ, सो माहे जो देखो पुदुचेरी, जो आपके जो पुदुचेरी है ना, इसके चार भाग है, ठीक है। जो आपके पुदुचेरी है, जो हमारा यूटी है पुदुचेरी आपके, इसके एक्चुअली में आपके चार जिले हैं। कौन कौन सा आपके छापना, एक का नाम है कराईकल, क्या नाम है कराईकल दोस्तों आपके छापना, कराईकल यनम, कराईकल यनम, माहे और पांडिचेरी, ठीक है। तो ये चार जब जिले मिलते हैं आपस में तो क्या बनता है, तो मिलता है पुदुचेरी बनता है। यह भी आपको नोट करना है, ठीक है। तो कराईकल, यनम, माहे, पांडिचेरी, ये चार जब मिलेंगे आपस में तो बनेगा हमारा पुदुचेरी, ये आपको नोट करना है, ठीक है। और सब पूछूं आपसे, बताओ कौन बताएगा आप में से, जो पुदुचेरी है वो किसका उपनिवेश था, बताओ पुदुचेरी जो है वो किसका उपनिवेश था, यह भी आपको छापना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा answer option number C Lakshadweep जो है वो करेक्ट आंसर। सो अब बात अगर लक्षद्वीप की हो बेटा, बात अगर लक्षद्वीप की हो, यहां पर आपके सामने ये दिख रहा है सागर कवच अभ्यास जो है वो यहां पर दिख रहा है, ठीक है। अगर बात लक्षद्वीप की हो तो पहला पॉइंट पूछूं आपसे, इसकी राजधानी क्या है छापना, इसकी राजधानी क्या सो और किससे बना हुआ ये, जो प्रवाल, जो आपके प्रवाल जो होते हैं, जो प्रवाल भित्ति होती है, उनसे निर्मित द्वीप कौन सा है, वो है लक्षद्वीप, ठीक है, उनसे बना हुआ है, ठीक है। अगर आपसे पूछूं आपसे आठ डिग्री चैनल जो है वो किसके बीच में है, इसके अलावा जो नौ डिग्री चैनल है वो किसके बीच में है, और अभी दोस्तों हाल ही में यहाँ पर कौन सा इंडियन नेवल शिप जो है उसका अनावरण किया गया था, ये भी आपको याद कर लेना है, ठीक है। बताओ कमेंट बॉक्स के अंदर चार पांच सवाल आपके सामने आ चुके हैं, ठीक है। देखो मैंने आपसे कहा दोस्तों आपके जो राज जो राज जो राजधानी है पूछूं आपसे, राजधानी क्या है इसकी, राजधानी करावती जो है छापना, करावती इसकी राजधानी आप जानते हो, ठीक है। करावती कवरती, सॉरी करावती नहीं कवरती जो है छापना, कवरती जो है इसकी राजधानी है, ये आपको नोट करना है। ये प्रवाल भित्ति से बना हुआ आइलैंड है, आप जानते हो प्रवाल से निर्मित आइलैंड है, और कोरल आइलैंड बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, कोरल आइलैंड कहते हैं इसको, आप जानते हो। अगर आपसे पूछे यहाँ पर आठ डिग्री चैनल पूछूं आपसे लिखना म्यांमार और माल, म्यांमार लिखना, म्यांमार और पूछूं आपसे सॉरी मालदीव ना, मालदीव और मालदीव और पूछूं आपसे मालदीव और मिनिकॉय के बीच में आठ डिग्री चैनल आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और नौ डिग्री पूछूं आपसे मिनिकॉय और कवरती के बीच में छापना, मिनिकॉय और जो कवरती है इसके बीच में नौ डिग्री है, ठीक है। अगला पॉइंट, अभी दोस्तों हाल ही में कौन सा इंडियन नेवल शिप जो है हमने लॉन्च किया है, हाँ जटायु, याद करो I N S Jatayu जो है अभी हाल ही में हमने लॉन्च किया, ठीक है। अगर पूछूं आपसे लक्षद्वीप पूछे आपसे, इसका सबसे बड़ा पूछे आपसे सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है, सबसे बड़ा आइलैंड कौन सा है छापना, वो है आपके कौन, आपके मिनिकॉय जो है आपके सबसे बड़ा आइलैंड है, यह भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये सारी बातें आपको लक्षद्वीप के बारे में नोट कर लेनी है ना। अब देखिए सो दोस्ती सोलह पूछूं आपसे, अरे आप में से कौन बताएगा दोस्ती सोलह अभ्यास जो है इसमें कौन कौन से तीन देश हैं, याद करो दोस्ती सोलह अभ्यास में कौन कौन से तीन देश हैं ये आपको बताना है, ठीक है। देखिए सो इसके अंदर भारत है, भारत है इसके अंदर, इसके अलावा इसके अंदर श्रीलंका भी है और इसके अंदर छापना आपके मालदीव भी है। क्वेश्चन को ध्यान से नोट कर लेना, महत्वपूर्ण सवाल आपके लिए, ठीक है। तो भारत, श्रीलंका और मालदीव के बीच में अभी हाल ही में दोस्ती सोलह अभ्यास जो है इसका आयोजन हुआ है, ठीक है। अगर पूछूं आपसे ट्राइलेट चौबीस पूछूं आपसे, इसमें भी दोस्तों तीन देश में आवे, इसमें भी आपके तीन देश शामिल हैं और वो तीन देश कौन कौन से हैं, एक तो इसमें शामिल कौन आपके, एक तो भारत शामिल आपके इसके अंदर आपके, एक छापना, एक मोजम्बिक देश शामिल आपके, मोजम्बिक देश शामिल है, और एक देश कौन सा आपके तंजानिया देश जो है ये भी शामिल है। तो ये तीन देश शामिल है किसके अंदर, ट्राइलेट में। ये भी बहुत प्यारा सवाल है, महत्वपूर्ण सवाल है, इंपॉर्टेंट सवाल आपके। ट्राइलेट चौबीस में भारत, मोजाम्बिक और तंजानिया देश शामिल है इसके अंदर आपके। जहां पर कौन आपके दोस्ती में इंडिया, श्रीलंका, मालदीव है। दोनों नए सवाल आपके सामने बहुत दिनों बाद में आए, इसलिए आपको ध्यान रखना है कि ट्राइलेट 24 के अंदर तीन देश कौन कौन से हैं, इंडिया और अफ्रीका के दो देश शामिल हैं। इसके अलावा दोस्ती 16 के अंदर इंडिया, श्रीलंका, मालदीव जो है वो तीनों शामिल है, ठीक है। अच्छे सवाल है, नोट करना है ना। आगे देखिए लामीतीय पूछूं आपसे, लामीतीय में कौन शामिल आपके, लामीतीय में इंडिया और सेशल्स शामिल है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और इसके अलावा पूछूं आपसे अभ्यास कटलेस कहां पर हुआ, सो इसका जो आयोजन हुआ है वो कहां पर हुआ है, वो हुआ है सेशल्स के अंदर। कहां हुआ है, यहां पर हुआ है। और भारत में, भारत जो है इसने इसमें भाग लिया है और हमारा आईएनएस इंडियन नेवल शिप तीर जो है उसने इसमें भाग लिया है, ठीक है। तो कटलेस अभ्यास आपके होस्ट सेशल्स हो गया है, इसके अलावा इंडिया आपके इसमें भाग लिया है और आईएनएस तीर ने भाग लिया है, ठीक है। सेशल्स की पूछूं आपसे राजधानी क्या है बताओ, सेशल जो है इसकी राजधानी क्या है वो आपको छापना है, ठीक है। चलिए आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, हाल ही में किस राज्य के मिरज में बने सितार और तानपुर को जीआई टैग प्राप्त हुआ है, ठीक है। अभी दोस्तों हाल ही में छापना, अभी हाल ही में जीआई टैग जो है जिसको आप ज्योग्राफिकल इंडिकेटर टैग बोलते हो, अरे देने वाला कौन इसको, देने वाला हमारा वाणिज्य उद्योग मंत्रालय, कौन सा है, कॉमर्स इंडस्ट्री जो मिनिस्ट्री है वो इसको देने वाली, ठीक है। अगला पॉइंट पूछूं आपसे, कितने वर्षों के लिए होता है ये, 10 वर्षों के लिए होता है, ठीक है। एक्ट कब का है आपके, एक्ट हो गया 1999 का एक्ट हो गया है और 2003 में लागू हुआ है, यह भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये जीआई टैग आपके सामने है। कोई भी स्थान विशेष जो है वहां की, वहां की जलवायु, वहां की मृदा, वहां का पानी, उस हिसाब से आपके वहां का जो स्पेशल उत्पाद जो होता है, जैसे बीकानेर की भुजिया हो गई तो स्पेशल जो उत्पाद होता है उसके लिए उसको जीआई टैग मिलता है, ठीक है। अभी दोस्तों हाल ही में क्या हुआ, अभी हाल ही में जो महाराष्ट्र है ना, जो हमारा जो महाराष्ट्र है, यहाँ का एक आपके स्थान है उसका नाम है मिरज। क्या नाम है, मिरज उसका नाम है छापना। यहाँ के दो चीजें, एक तो आपके यहाँ का सितार हो गया है और एक यहाँ के आपके एक यहाँ तानपुरा हो गया है। मतलब जो ये स्थान है ना, ये स्थान आपके जो इंस्ट्रूमेंट है ना, जो वाद्य यंत्र जो है, इनके लिए फेमस है ये स्थान। और मैंने कहा आपसे सितार और तानपुर जो है इसको अभी हाल ही में क्या मिला है, इसको अभी हाल ही में जीआई टैग प्राप्त हुआ, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो सितार को मिला है और तानपुर को मिला है, दोनों बातें आपको नोट करनी है, क्योंकि ये जो स्थान है मिरज आपके वो वाद्य यंत्र के लिए फेमस है, बहुत सालों से आपके यहीं पर जो है इंस्ट्रूमेंट बनाए जा रहे हैं, ठीक है। हमारा आंसर क्या हो गया है, हमारा आंसर ऑप्शन नंबर डी जो है महाराष्ट्र हमारा ठीक आंसर है, यहां पर ये काम हो रहा है, ठीक है। अब सो वाद्य यंत्र की बात आ रही है तो मैं चार पांच नाम लिख रहा हूं वाद्य यंत्र के, आपको ये बताना है कि ये वाद्य यंत्र जो है ये कौन से, ये जो आपके जो व्यक्ति हैं उनका कौन सा वाद्य यंत्र जो है फेमस है, ठीक है। बताइए मुझे, चार पांच नाम लिखूंगा, आपको बताना है, एक तो लिखिए आप पंडित रविशंकर, लिखना पंडित रविशंकर जो है इनका वाद्य यंत्र कौन सा है, ठीक है। इसके अलावा पूछूं आपसे, इसके अलावा छापना, इसके अलावा पूछे आपसे पंडित रविशंकर लिखना आपके। इसके अलावा पूछूं आपसे हरि प्रसाद चौरसिया, क्या नाम है? हरि प्रसाद चौरसिया छापना, हरि प्रसाद चौरसिया हो गया है। एक नाम लिखिए पन्ना लाल घोष, कौन है? पन्ना लाल घोष हो गया एक नाम छापना। एक नाम लिखिए आपके उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, कौन है? उस्ताद बिस्मिल्लाह खान लिखिएगा, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, उस्ताद बिस्मिल्लाह जी हो गया है। इसके अलावा लिखिए आपके भजन सोपारी, कौन है? भजन सोपारी छापना आप। इसके अलावा पूछूं आपसे पंडित शिव कुमार शर्मा, कौन है? पंडित शिव कुमार शर्मा जो है ये नाम हो गया है, इनका नाम भी छापना आपको। इसके अलावा अजमल खान, कौन है? अजमल खान छापना, ये संबंधित किससे है? इसके अलावा पूछूं आपसे, इसके अलावा छापना आपके, इसके अलावा किशन महाराज, कौन है? किशन महाराज पूछूं आपसे, इनका संबंध किस वाद्य यंत्र से छापना आपके? किशन महाराज हो गया है। इसके अलावा पूछूं आपसे, देखो इसके अलावा जाकिर हुसैन, कौन है? जाकिर हुसैन छापना कौन सा हो गया है? ये सारे क्वेश्चन आपके सामने आ चुके हैं, ठीक है। तरीका यही होता है सवाल को पढ़ने का, उसका पोस्टमार्टम कर दो, है ना। देखो पहला सवाल है पंडित रविशंकर पूछूं आपसे सितार वादक, क्या है? सितार वादक है, ये आप भली बात ही जानते हो, ठीक है। हरिप्रसाद चौरसिया पूछूं आपसे कौन सा छापना? हरिप्रसाद चौरसिया, पन्नालाल घोष आपके ये बांसुरी वादक है, क्या है? फ्लूट जो है, बांसुरी जो है वो है आपके हरिप्रसाद चौरसिया, पन्नालाल घोष किसके? बांसुरी वादक है, ठीक है। उस्ताद बिस्मिल्लाह पूछू कौन आपके छापना? अरे उस्ताद बिस्मिल्लाह आपके ये सहनाई वादक, क्या है? सहनाई वादक छापना उस्ताद बिस्मिल्लाह, ठीक है। भजन सोपारी पंडित शिव कुमार शर्मा पूछूं आपसे कौन आपके? ये संतूर वादक, क्या है? संतूर वादक हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। भजन सोपारी पंडित शिव कुमार शर्मा संतूर वादक, ये आपको नोट करना है, ठीक है। अजमल खान पूछूं आपसे सरोद वादक, क्या है? सरोद वादक हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। किशन महाराज पूछे आपसे कौन आपके? तबला वादक कौन है? किशन महाराज हैं, ये नाम भी आपको नोट करना है, ठीक है। और जाकिर हुसैन आप जानते हो तबला ड्रम वादक कौन आपके? जाकिर हुसैन है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने देखिएगा, मैं यहाँ पर आपके सामने जो आपके सितार और तानपुरा दोनों आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। देखो तो आपके इसके अलावा पूछूं आपसे सांझी लेना, सांझी जो पेंटिंग है आपके, सांझी पेंटिंग छापना कहाँ का फेमस है आपके? यह फेमस कहाँ का है? अभी हाल ही में इसको जीआई टैग मिला हुआ है और ये कहाँ का? उत्तर प्रदेश का फेमस है लिखना। उत्तर प्रदेश में भी पूछूं आपसे, जो उत्तर प्रदेश है आपके यहाँ पर जो मथुरा स्थान है यहाँ का फेमस कौन है? सांझी पेंटिंग फेमस है, ठीक है। अगर पूछे आपसे सर्वाधिक जीआई टैग कहाँ पर आपके, उसमें नंबर फर्स्ट स्थान उत्तर प्रदेश का है और सेकंड स्थान किसका है? तमिलनाडु सेकंड स्थान पर है, ठीक है। जीआई टैग पूछूं आप सर्वाधिक कहां पर है? उत्तर प्रदेश में, फिर तमिलनाडु के अंदर, ये आप जानते हो ना। सहनाई पूछे आपसे शहनाई और तबला कहाँ अभी दोस्तों हाल ही में, अभी हाल ही में छापना आपके अभी हाल ही में जो बनारस जो है, जो यूपी जो है हमारा, जो बाबा विश्वनाथ की जो नगरी है काशी जो है, वहां का शहनाई और तबला जो है वो बड़ा फेमस है, ठीक है। अभी हाल ही में जीआई टैग प्राप्त हुआ, आपको याद होगा, ठीक है। और चुरपी कलारी पूछूं आपसे, देखो चुरपी पनीर किसका है आपके, ये याकनी का पनीर छापना और अरुणाचल प्रदेश के अंदर हो गया, ठीक है। कलारी पूछूं आपसे, जम्मू कश्मीर छापना कलारी हो गया ना, चुरपी अरुणाचल हो गया है, कलारी पूछे आपसे जम्मू कश्मीर हो गया है, ठीक है। इसके अलावा पूछे आपसे बस होली पेंटिंग, कौन सी पेंटिंग आपके, बस होली पेंटिंग छापना, जो बस होली पेंटिंग आपके ये भी जम्मू कश्मीर की बड़ी फेमस है बस होली पेंटिंग, ठीक है। मधुबनी पेंटिंग पूछो कहाँ की आपके, ये अपने जिया और बिहार के लाला जो है, बिहार की पेंटिंग कौन सी है, मधुबनी पेंटिंग है, ठीक है। इसके अलावा पूछे आपसे हनुमानगढ़ी के लड्डू छापना कहाँ के फेमस है, ये अयोध्या, कहाँ जो अयोध्या है यहाँ के फेमस है आपके उत्तर प्रदेश के अंदर आपको छापना है, ठीक है। और यहाँ अभी हाल ही में जो एयरपोर्ट बना उसका नाम क्या है, महर्षि वाल्मीकि एयरपोर्ट, यह भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उस्ता कला पूछो कहाँ का फेमस है आपके, जो बीकानेर छापना, बीकानेर जो है, इस बीकानेर के अंदर आपके पूछे आपसे जो ऊंट है उसके ऊपर चित्रकारी जो है वो उस्ता कला होती है, इसको अभी हाल ही में जीआई टैग प्राप्त हुआ है। ये सारे अभी हाल ही के जीआई टैग आपके सामने है, बसोली, मधुबनी, हनुमानगढ़ लड्डू, उस्ता कला, सहनाई, तबला, सांझी पेंटिंग, चुरपी कलारी, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर मैंने खाया है, लेके मत आना, तो खा ही लेना बस खुद, है ना, कभी ये नहीं अपने भाई के लिए लिया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा, हाल ही में विप्रो का नया सीईओ पूछूं आपसे, अभी दोस्तों हाल ही में कौन अपॉइंट हुआ है, ठीक है। देखो विप्रो कंपनी आप जानते होंगे इसके बारे में, बहुत बड़ी आपके टेक्नोलॉजी कंपनी है, टेक कंपनी है, और जिसके संस्थापक कौन थे आपके, प्रेम जी जो है संस्थापक, आप जानते होंगे, ठीक है। देखिएगा अगर पूछूं आपसे विप्रो कंपनी जो है छापना, विप्रो कंपनी जो है पहली बात तो आपके, पहली बात तो कैसी आपके ये टेक कंपनी है, हम बात कर चुके हैं इस बारे में। और मैंने कहा इस कंपनी के चेयरमैन कौन आपके, इस कंपनी के जो चेयरमैन संस्थापक हैं वो हैं आपके कौन, प्रेम जी जो हैं वो संस्थापक हैं। इनका नाम खूब सुना होगा आपने, पैसा डोनेट डोनेट करने के मामले में ये नंबर वन खिलाड़ी हैं हमारे भारत के प्रेम जी। देखो पैसा होना बड़ी बात नहीं है, पैसा को डोनेट करना बड़ी बात है, उसमें दो तीन लोगों के नाम आपके सामने आएंगे ही आएंगे, ठीक है। एक तो है विप्रो कंपनी है ना, जिससे आपके प्रेम जी हो गए, एक हमारे लीजेंड टाटा साहब जो है वो भी आपके सामने, ठीक है। तो विप्रो कंपनी टेक कंपनी है, चेयरमैन प्रेम जी हैं, ये दोनों बातें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अगर पूछूं आपसे अभी दोस्तों हाल ही में यहाँ जो सीईओ और जो एमडी थे उनका नाम क्या था छापना, सो यहाँ इससे पहले कौन थे ना, तो इससे पहले यहाँ पर जो व्यक्ति थे उन्होंने यहाँ पर जो है इस्तीफा ना, अरे विप्रो डब्लू करना है इसको, ये वी नहीं आएगा ना, ये डब्लू आएगा, ठीक है, डब्लू कर देना इसको, है ना, डब्लू कर देना बेटा इसको, ना, डब्लू करना है इसको। विप्रो कंपनी जो है इसका सीईओ और एमडी की बात करूं आपसे, यहाँ थियरी आपके जो आपके डेला पार्ट थे वो आपके यहाँ पर क्या थे, थियरी डेला पार्ट जो है, थियरी डेलापार्ट आपके ये यहाँ के सीईओ एमडी थे, पर इन्होंने इस्तीफा दे दिया आपके, इन्होंने रिजाइन कर दिया है। और फिर इसके बाद में क्या हुआ, इसके बाद में यहाँ के नए सीईओ और एमडी कौन बने आपके छापना, वो श्रीनिवास आपकी जो पल्लिया साहब हैं वो बनाए गए, ठीक है। तो श्रीनिवास पल्लिया साहब जो है वो यहाँ के क्या बन चुके हैं, वो यहाँ के अब जो है नए आपके सीईओ एमडी अपॉइंट हुए, इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो आंसर ऑप्शन नंबर डी हो चुका है। जो विप्रो कंपनी उसके सीईओ एमडी कौन है वर्तमान में, श्रीनिवास पल, पल्लिया है, इनका नाम आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके साथ दोस्तों यहां पर देखिए आपके तीन चार नाम मिलेंगे आपको ना, एक तो मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है। एक तो याद कीजिए पीटर पेलेग्रिनी पूछूं आपसे, याद करो, अरे इनका नाम कहां सुना है आपने, पीटर पेलेग्रिनी जो है इनका नाम कहां सुना बताना है आपको। इसके अलावा दोस्तों एक नाम मिनेश शाह लिख रहा है, कौन लिख रहा है, मिनेश शाह लिख रहा है। राकेश मोहन भी मैं पढ़ा चुका हूं आपको, याद करो राकेश मोहन जो है विश्व बैंक जो है आपके, उसमें जो आर्थिक सलाहकार समिति है, जो आर्थिक सलाहकार समिति है उसमें अभी दोस्तों हाल ही में मेंबर के रूप में कौन अपॉइंट हुए हैं, उसमें मेंबर के रूप में अभी हाल ही में राकेश मोहन अपॉइंट हुए हैं, ये मैं आपको पढ़ा चुका हूं, आपको याद होगा, ठीक है। इनका नाम भी मैंने लिखा है आपको, जो पीटर पेलेग्रिनी साहब है आपके, इनका नाम भी हम पहले लिख चुके हैं, अभी कल परसों की बात है, ठीक है। देखो मिनेश शाह का नाम और लिखा हुआ है, इसको और लिख लीजिए आप जो है, डॉक्टर मिनेश शाह कौन है, डॉक्टर मिनेश शाह जो है इनका भी अभी हाल ही में अपॉइंटमेंट हुआ है, क्या इनका भी दोस्तों अभी हाल ही में अपॉइंटमेंट हुआ है। और जहां अपॉइंटमेंट हुआ है पूछूं आपसे, उस कंपनी का नाम क्या है आपके, National Cooperative Dairy Federation of India जो है कंपनी का नाम है, ठीक है। लिखिए नेशनल, नेशनल कोऑपरेटिव ना, नेशनल कोऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन लिखिएगा, National Cooperative Dairy Federation of India Limited जो है ये इसका नाम है। और जो कि पूछूं कहां पर आपके, जो कि छापना आपके आनंद गुजरात जो है यहां पर स्थित है, ये आप जानते हो, ठीक है। इसके वर्तमान में नए अध्यक्ष कौन हुए आपके, इसके जो नए अध्यक्ष अभी हाल ही में वो मिनेश शाह अपॉइंट हुए, इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो मिनेश शाह भी हाल ही में National Cooperative Dairy Federation of India Limited के, जो कि आनंद के अंदर आप जानते हो, इसके अध्यक्ष अभी हाल ही में मिनेश शाह अपॉइंट हुए, ठीक है। और जो आपके स्लोवाकिया है उसके नए पीएम कौन है छापना, पीटर पेलेग्री हैं स्लोवाकिया, इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फोटो आपके सामने यहाँ पर जो है विप्रो के पूछूं आपसे, विप्रो के नए तो एमडीओ कौन बन चुके हैं आपके, एमडी सीईओ आपके श्रीनिवास जी बन चुके हैं ना। असोचैम का नया अध्यक्ष कौन बना है, अरे याद करो असोचैम के नए अध्यक्ष कौन बने आपके, संजय नायर साहब जो है वो इसके नए अध्यक्ष अपॉइंट हुए। याद है कि आपको संजय नायर पूछूं आपसे, अरे फाल्गुनी नायर याद करो, फाल्गुनी नायर नायिका कंपनी, संजय नायर मैंने कहा था उनके पति है, असोचैम के नए मेंबर अपॉइंट हुए हैं, ठीक है। इसके अलावा फिक्की महिला संगठन पूछूं आपसे, ये कौन बताएगा बताओ? फिक्की जो महिला संगठन है आपके, उसकी नई अध्यक्ष जो है वो अभी हाल ही में कौन अपॉइंट हुए हैं, इसका नाम छापना आपको, कौन अपॉइंट हुए हैं आपको बताना है, ठीक है। आयरलैंड के सबसे युवा प्रधानमंत्री कौन आपके? साइमन हैरिस। कौन है? साइमन हैरिस हैं। लियो वराडकर साहब इस्तीफा दे चुके हैं, उनके स्थान पर ये अपॉइंट हुए अभी हाल ही में आयरलैंड के अंदर, ठीक है। प्रसार भारती पूछूं आपसे, नवनीत कुमार सहगल कौन है? नवनीत कुमार सहगल जो है वो प्रसार भारती के नए हेड है, ठीक है। नवनीत कुमार सहगल छापना प्रसार भारती के नए अध्यक्ष है ना। ज्ञानेश कुमार और सुखविंदर संधू पूछूं आपसे, ये अभी दोस्तों हाल ही में छापना भारत के चुनाव आयुक्त जो है वो अपॉइंट हुए, ठीक है। खूब विवाद हुआ था इस बात के ऊपर, आपके चुनाव से जस्ट पहले आपके दो नए चुनाव आयुक्त अपॉइंट होते हैं, जिनका नाम आपके, हाँ, जया दास लेना, जया दास जो है आपके, जया दास शर्मा छापना, ये अभी हाल ही में जो फिक्की है इसकी महिला जो संगठन है उसकी नई अध्यक्ष अभी हाल ही में बनी है, ठीक है। ये सवाल नोट कर लेना आप दोस्तों। अभी हाल ही में भारत के नए इलेक्शन कमिश्नर कौन है? ज्ञानेश कुमार अपॉइंट हुए। इसके अलावा सुखविंदर सक्कू संधू अपॉइंट हुए हैं। ये दोनों आपके इलेक्शन कमिश्नर है, ठीक है। अगर पूछूं आपसे मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है आपके, वो राजीव कुमार। कौन है? वो राजीव कुमार है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर सवाल पूछा आपसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है, वो राजीव कुमार आपको नोट करना है, ठीक है। इन दोनों का नाम भी ध्यान रखना, ज्ञानेश कुमार, सुखविंदर संधू, एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण नाम है, नोट कर लेना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पांच देखना, हाल ही में छठा अंतर्राष्ट्रीय रैपिड फिडे रेटेड शतरंज चैंपियन टूर्नामेंट पूछूं आपसे, अभी दोस्तों हाल ही में कहां पर हुआ है, ठीक है। देखिए नाम क्या है इसका, नाम है आपके इंटरनेशनल, क्या नाम है इसका, हिंदी में लिख दीजिए अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय रैपिड, अंतरराष्ट्रीय रैपिड फिडे, अंतरराष्ट्रीय रैपिड फिडे रेटेड शतरंज टूर्नामेंट जो है ये इसका नाम है, ठीक है। पहली बात तो टूर्नामेंट किसका है आपके, टूर्नामेंट चेस का है, किसका, टूर्नामेंट चेस का है। और भारत में पूछूं आपसे चेस की नगरी कौन सी है आपके, वो चेन्नई। कौन सी है जो चेस की नगरी है उसका नाम क्या है, वो चेन्नई है, ठीक है। तो पूछूं आपसे कहां पर हुआ आपके, इसका होस्ट कौन है आपके, इसका होस्ट छापना कौन है, इसका होस्ट चेन्नई या फिर मैं कह दूं आपसे आईआईटी मद्रास जो है वो इसका होस्ट हो गया, ठीक है। तो आईआईटी मद्रास जो है वो इसका होस्ट है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्योंकि चेन्नई जो है शतरंज के लिए भारत में बड़ी फेमस है, चेन्नई आपको नोट करना है, ठीक है। यहाँ एक वर्ड दोस्तों और लिखा हो, कौन सा आपके, वो है फिडे। कौन सा, फिडे, ठीक है। अगर पूछूं आपसे ये जो फिडे वर्ड है इसका अर्थ क्या दोस्तों, फिडे छापना, तो फिडे आपके जैसे, जैसे दोस्तों आपके क्रिकेट के लिए आईसीसी होती है ना, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल होती है, जैसे आपके फुटबॉल के लिए फीफा होता है, उसी प्रकार जो चेस जो है, शतरंज जो है, चेस के लिए आपके जो कौन छापना पूछूं आपसे वो है फिडे, ठीक है। चेस के लिए फिडे होता है, ठीक है। इसको बोलते हैं इंटरनेशनल, इंटरनेशनल चेस फेडरेशन कहते हैं, यह भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
इसकी स्थापना कब होती है छापना, इसकी स्थापना जो कब होती है आपके, इसकी स्थापना 1924 के अंदर होती है। और पूछूं आपसे जो फिडे है इसका मुख्यालय कहां पर है, लुजोन के अंदर मुख्यालय है, यह भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो 1924 में इसकी स्थापना है, लुजोन में मुख्यालय है और इंटरनेशनल चेस फेडरेशन जो है ये इसकी फुल फॉर्म है, ठीक है। अब देखिए सवाल कह रहा हमारा, अंतर्राष्ट्रीय रैपिड फिडे रैपिड शतरंज टूर्नामेंट जो है अभी हाल ही में आईआईटी मद्रास के अंदर आयोजित हुआ आपके सो। और जो छात्र जो है ना, इन छात्र का होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए, समग्र विकास के लिए, जिसमें केवल छात्र पढ़ाई ना करें, इसके अलावा खेल कूद में भी ध्यान दें, इसके लिए जो है छापना इसका आयोजन करें आपके। और यह बात कहाँ लिख रही है, यह बात आपके नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के अंदर लिख रही है, जो कि आपको बताना है मुझे कि इसकी स्थापना जो है ये कौन सी कमेटी जो है इसकी सिफारिश पर आई है, वो आपको मुझे बताना है, ठीक है। तो छात्रों का होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए केवल पढ़ाई पढ़ाई ना करें, वो खेल में भी ध्यान दें, अपनी फिटनेस पर भी ध्यान दें, अपने मेंटल हेल्थ पर भी ध्यान दें। इसके लिए हमने क्या करा है, ये शतरंज आपके जो मद्रास, जो आईआईटी मद्रास है वहां पर आयोजित होता है, ये हर साल होता है, ठीक है, हर साल होता है। इस बार क्रम कौन सा आपके, इस बार सिक्स क्रम है छापना, और ये हर साल जो है, हर साल ये आयोजित होता है, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। तो आईआईटी मद्रास हमारा ठीक आंसर हो चुका है, option number C correct answer आपका, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और इसमें केवल दोस्तों भारत के नहीं, इसमें भारत के बाहर के खिलाड़ी जो हैं वो भी इसमें भाग लेने वाले हैं, ठीक है। लिखिए यहाँ पर समिति का नाम क्या छापना, कस्तूरी रंगन कमेटी है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कस्तूरी रंगन कमेटी जो है इसकी सिफारिश पर भारत में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 आई है। हमारा answer option number C IIT Madras आपका ठीक आंसर है। अगर दोस्तों आपको याद हो तो याद कीजिएगा, आपके इससे पहले पूछूं आपसे, इससे पहले आपके सो जो आपके अगर सवाल पूछे आपसे यहाँ पर चेस का आईआईटी मद्रास ठीक आंसर, ठीक है। ये फोटो आपके सामने यहाँ पर है, कुल प्राइस 5 लाख के जो है यहाँ पर मिलने वाले हैं। और भाई स्टूडेंट को 5 लाख रुपए प्राइज मिल जाए तो भाई साहब स्टूडेंट क्रांति लेकर आ जाए ना, 5 लाख रुपए स्टूडेंट को मिल जाए क्रांति लेकर आएगा भाई स्टूडेंट, है ना। तो 5 लाख रुपए मिलने वाले हैं ना। पूछूं आपसे अमृत तकनीक छापना सो, जो पानी जो होता है इस पानी से अगर हमें आर्सेनिक निकालना है तो इसको आर्सेनिक को बाहर निकालने के लिए अभी हाल ही में आईआईटी जो मद्रास है इसने तकनीक बनाई है, उसका नाम क्या है, अमृत तकनीक इसका नाम है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी हाल ही में सीआरटी आपके पूछूं आपसे, सीएआरटी सेल थेरेपी पूछे आपसे, सीएआरटी सेल थेरेपी जो है इसको दोस्तों कहां से लॉन्च किया है, अभी हाल ही में याद करो आपके आईआईटी जो बॉम्बे, यहाँ से हमने अभी हाल ही में छापना, अभी दोस्तों हाल ही में यहाँ से हमने C A R T cell therapy launch की है ना। अगर पूछूं आपसे इस थेरेपी का यूज कहां पर होने वाला है, अरे बताओ अरे फटाक से, सी ए आर की फुल फॉर्म क्या है छापना। टी फॉर आपके क्या है, टी आपके T four, T four T lymphocyte cell होती है आपकी, और जो कैंसर जो है इसके उपचार में काम आएगा ये। अब मुझे बताना आपको सी ए आर जो है इसकी फुल फॉर्म क्या है, ठीक है, ये आपको छापना है। शतरंज के भारत के नवीनतम ग्रैंड मास्टर कौन आपके, वो है वैशाली, लिखना वैशाली रमेश बाबू जो है ये भारत की नवीनतम ग्रैंड मास्टर हैं, जो कि आपके भारत की 84 नंबर की है ना, 84 नंबर की ग्रैंड मास्टर है वैशाली रमेश बाबू इनका नाम है, ठीक है। और डेविस कप पूछूं आपसे छापना, ये छापना डेविस कप जो है चेस का कप है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और हर साल 20 जुलाई को हम जो है चेस डे बनाते हैं, ये भी आपको याद होगा, ठीक है। हर साल 20 जुलाई को चेस डे बनाते हैं, ये भी आपको नोट करना है। सवाल मैंने आपसे ये पूछा यहाँ पर जो है कि सी ए आर की जो फुल फॉर्म आपके, अरे सी ए आर दोस्तों है ना कायरेमिक एंटीजन रिएक्ट रिसेप्टर, लिख लेना इस पॉइंट को, मैं फिर कह रहा हूं आपसे लेना कायरेमिक, लेना chimeric, chimeric antigen, chimeric antigen receptor जो है इसकी फुल फॉर्म है, ये आपको ध्यान रखना है, एग्जाम के लिए खूब काम आएगा, ठीक है। आगे देखिए ग्रैंड स्लैम जीतने वाले सबसे उम्रदराज पूछूं आपसे खिलाड़ी कौन आपके सामने, देखो 4 ग्रैंड स्लैम एक साल में होते हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं, एक को बोलते हैं ऑस्ट्रेलियन ओपन, एक को फ्रेंच ओपन, एक को विंबलडन बोलते हैं, एक को आपके यूएस ओपन कहते हैं, ठीक है। अभी दोस्तों हाल ही में ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है साल की शुरुआत इसी से होती है, ठीक है। और अभी हाल ही में छापना, अभी हाल ही में इसको जीतने वाले कौन थे, रोहन बोपन्ना थे, जो कि छापना, जो कि आपके, जो कि सबसे बुजुर्ग खिलाड़ी हैं ग्रैंड स्लैम जीतने वाले, ठीक है। इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है, रोहन बोपन्ना नाम है, महत्वपूर्ण नाम है, नोट कर लेना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 6 देखिए, हाल ही में लॉन्च नई पुस्तक द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी जो है इसके लेखक कौन है? ऑप्शन नंबर 1 सैम पित्रोदा है, ऑप्शन नंबर बी जयनाथ पति है, ऑप्शन नंबर सी पुरुषोत्तम रूपाला है, ऑप्शन नंबर डी गोटबाया राजपक्षे। चलो इसका आंसर मैं छाप रहा हूं, आप लोग मुझे ये बताओ यहां पर जो है कि जो, अरे यार सॉरी <laughs> क्या हो गया मेरे को यार, हाँ लिखना आपके जो डेविस कप किसका, डेविस कप जो है वो किसका है, शतरंज का है ना। डेविस कप जो है किसका, टेनिस का, ठीक है। टेनिस जो है इसका डेविस कप है, यह भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। डेविस कप टेनिस का है छापना, और 4 ग्रैंड स्लैम होते हैं आपके टेनिस के अंदर ही आपके ये 4 ग्रैंड स्लैम होते हैं, जो फोटो आपके सामने यहाँ पर, ठीक है। डेविस कप टेनिस का है और 20 जुलाई को हम जो है चेस डे बनाते हैं, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। डेविस कप टेनिस का है ना। देखिएगा सवाल आपके सामने मैं पूछ रहा हूं आपसे, जो गोटबाया राजपक्षे छापना, ये पूछूं आपसे, इनकी दोस्तों अभी हाल ही में एक बुक लॉन्च होती है, उस बुक का नाम क्या है, ये आपको छापना है, ठीक है। जो गोटबाया राजपक्षे, हाँ मैंने कर दिया। डेविस कप किसका है, डेविस कप टेनिस का है, वो ठीक कर लेना, ठीक है। देखो दोस्तों अभी हाल ही में एक बुक आई, इसका नाम क्या है, इसका नाम है द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी। क्या है? द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी जो है ये इस बुक का नाम है, ठीक है। द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी जो है ये इस बुक का नाम है। पहली बात तो इस बुक को पूछूं आपसे, इस बुक के राइटर कौन है छापना, वो है कौन आपके सैम पित्रोदा हैं। शायद आप में से कुछ लोग नहीं जानते होंगे इनको, पर मैं आपको ये बता देता हूं आपके सामने, जो भी आप टेलीकॉम सुन रहे हो भारत के अंदर, टेलीकॉम जो सुन रहे हो आप भारत के अंदर, वो टेलीकॉम को भारत में लाने वाले कौन थे आपके, उसके जनक भारत के अंदर सैम पित्रोदा छापना। लेकिन ये भारत में पूछूं आपसे, भारत में दूरसंचार जो है, दूरसंचार छापना, इसके जनक कौन आपके, वो हैं सैम पित्रोदा साहब के। यह जो आपके राजीव गांधी थे ना प्रधानमंत्री, उनके कौन थे आपके, उनके सलाहकार थे ना, जो पीएम राजीव गांधी थे उनके सलाहकार थे। और इन्होंने ही उनसे कहा था कि टेलीकॉम जो है, कंप्यूटर जो है, उसको बढ़ावा दीजिए भारत के अंदर। ये उनके सलाहकार थे। ये इतने बड़े पोस्ट पर थे, है ना, ये बहुत बड़े व्यक्तित्व हैं आपके सामने, इनको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सवाल इनका नाम तो आपको इसका नाम बताना है कि बुक का नाम क्या है, ठीक है। ये तो मैंने छाप दिया आपके सामने, द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी। इसमें दोस्तों इन्होंने आपके दो देश का वर्णन किया है, एक तो सबसे बड़ा जो देश आपके डेमोक्रेसी वो उसकी बात की है, और एक सबसे पुराना जो है उसकी बात की है, ठीक है। देखिएगा मैंने आपसे कहा कि उन्होंने दो की बात की है, ठीक है, दो की बात की है। एक तो भारत की बात की उन्होंने आपके, जो कि क्या है, जो कि मैंने कहा आपसे सबसे बड़ा लोकतंत्र है ना, सबसे बड़ा लोकतंत्र है ये आप जानते हो, ठीक है। बिगेस्ट डेमोक्रेसी वर्ल्ड की कौन है, भारत है, ठीक है। इसके अलावा जो यूएसए है, जो कि सबसे पुराना लोकतंत्र है, इन दोनों की बात इन्होंने की है, ठीक है, इन दोनों की बात की है। और इन्होंने कहा है कि लोकतंत्र जो है उसके लिए चुनौतियां क्या-क्या होने वाली हैं, चुनौती क्या-क्या होने वाली हैं और समाधान क्या हो सकता है उसके लिए, इन सब के बारे में उन्होंने यहाँ पर इस बुक के अंदर बताया है, ठीक है। तो हमारा आंसर ऑप्शन नंबर एक ठीक आंसर है, सैम पित्रोदा हमारा ठीक आंसर है। इनको पीली क्रांति का जनक भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं इनको, जो आपकी येलो जो क्रांति होती है, पीली क्रांति जो है उसका जनक भी कहा जाता है इनको, ठीक है, सैम पित्रोदा। सवाल मैंने पूछा आपसे गोटबाया राजपक्षे, हाँ एक का ठीक आंसर है, नाम तो निकल गया आपका, नाम तो निकल गया, कोई बात नहीं, पर ठीक आंसर था आपका द कॉन्स्पिरेसी बुक है ना। देखिएगा फोटो आपके सामने यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, सैम पित्रोदा, ये बुक का नाम इनका, the idea of democracy book का नाम है, ठीक है। देखो यहाँ लिखा है मैंने द कॉन्स्पिरेसी, पूछूं आपसे बुक का राइटर कौन छा आपने, द कॉन्स्पिरेसी जो बुक है इसका राइटर कौन है आपके, वो है गोटाबाया राजपक्षे। कौन है, गोटाबाया राजपक्षे है। इनका नाम भी आपको अभी हाल ही बुक लॉन्च हुई है द कॉन्स्पिरेसी, गोटाबाया राजपक्षे की बुक है, ठीक है, नोट करना है ना। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी, ये तो याद होगा आपको, ठीक है। फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी पूछूं आपसे किसकी पुस्तक है छापना, यह जो है आपके लेफ्टिनेंट जनरल मनोज मुकुंद नरवाणे। कौन है, मनोज मुकुंद नरवाणे जो है इनकी पुस्तक का नाम है, जो कि इससे पहले भारत के थल सेना अध्यक्ष रह चुके हैं आपके, वही मनोज मुकुंद नरवाणे जो हैं इनकी बुक का नाम क्या है? इनकी बुक का नाम है फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी। ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, और ब्रेकिंग द मोल्ड। अब बताओ बेटा, ये चारों पुस्तक मैंने अपने हाथ से लिखी है आपके सामने ना, ये चारों नवीनतम पुस्तक है। अभी हाल ही में दो चार महीने के अंदर बुक आई है। कौन सी आपके? कॉन्स्पिरेंसी बुक आई थी, फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी आती है, इसके अलावा ब्रेकिंग द मोल्ड पुस्तक आती है, इसके अलावा आपके नए भारत की संवेदना जो है यह पुस्तक लॉन्च हुई है। ये चारों अभी हाल ही में लॉन्च हुई है, ठीक है। देखो मैं इसका छाप रहा हूं, आप इसका छाप देना, ठीक है। देखते हैं कौन छापेगा। नए भारत की संवेदना पूछूं आपसे, यह है रामनाथ कोविंद। किसकी? रामनाथ कोविंद जो है उनकी पुस्तक है और प्रधानमंत्री जी के ऊपर जो है इन्होंने ये बुक लिखी है, ठीक है। इसका नाम क्या है? इसका नाम है नए भारत की संवेदना बुक का नाम है, जो कि भारत के पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जो है इनकी पुस्तक का नाम है। ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सवाल यहाँ पर यह आया कि जो ब्रेकिंग द मोल्ड पुस्तक है आपकी पुस्तक किसकी है? रघुराम। आयुषी का ठीक आंसर, वेरी गुड आयुषी, है ना। लिखिएगा किसका है? रघुराम राजन। किसका है? जो रघुराम राजन जी है इनकी पुस्तक अभी हाल ही में आई, उसका नाम क्या है? ब्रेकिंग द मोल्ड पुस्तक का नाम है, ठीक है। नाम क्या है? रघुराम राजन जी की पुस्तक का नाम है। और ये वाली पुस्तक किसकी है? हमारे जो पूर्व राष्ट्रपति थे Ramnath Kovind, one nation one election, क्या है? वन नेशन वन इलेक्शन जो है इसकी कमेटी के अध्यक्ष कौन थे आपके? वो भी यही थे। इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। प्यारा सवाल नोट कर लेना, चारों बुक जो है वो आपको नोट करनी है, ठीक है। हाल ही में चुनाव संबंधित जानकारी के लिए बूथ राब्ता वेबसाइट जो है अभी दोस्तों हाल ही में लॉन्च करने वाला कौन, ठीक है। मैंने आपसे कहा भाई अभी हाल ही में क्या होने वाले हैं? अभी दोस्तों हाल ही में आम चुनाव होने वाले। कौन से चुनाव होने वाले? जिन्हें आम चुनाव कह दीजिए या फिर इनको लोकसभा चुनाव कह दीजिए। विश्व में, वर्ल्ड में चुनाव का, विश्व में मतदान का सबसे बड़ा महोत्सव जो है वो भारत के अंदर आयोजित होने जा रहा है, जो कि आप जानते हो कितने आपके, जो कि आप जानते हो सात चरणों के अंदर ये महोत्सव होने वाला है। और इसका परिणाम पूछूं आपसे, परिणाम कब दोस्तों आएगा छापना, परिणाम कब आने वाला है बताना है आपको, ठीक है। तो सात चरणों के अंदर ये चुनाव होने वाला है, ठीक है, जिन्हें हम आम चुनाव बोलते हैं, जो कि सत्रहवीं जो लोकसभा। अब बताओ मुझे, अगर पूछूं आपसे कौन सी लोकसभा के लिए ये चुनाव आयोजित किए जा रहे हैं वो आपको बताना है, ठीक है। अभी दोस्तों हाल ही में क्या हुआ आपके इस दौरान पूछूं आपसे पंजाब, सो पंजाब जो है यहाँ पर, सो पंजाब जो है यहाँ दोस्तों अभी हाल ही में क्या हुआ है, अभी हाल ही में एक नया इनिशिएटिव शुरू हुआ है। देखो चुनाव आयोग के द्वारा हो रहा है तो समझ लेना आप जो है वो चुनाव को प्रमोट करने के लिए हो रहा है ना, चुनाव या मतदान जो है उसको प्रमोट करने। डॉलर बहू Sudha Murty, very good, dollar बहू बड़ी सही है ना, वही याद कर ले तू। चार जून को फैसला हो जाएगा कि कौन भारत के अगले प्रधानमंत्री होने वाले हैं, किसकी सरकार आने वाली है। 4 जून को फैसला होने वाला है और ये पावर जनता के हाथ में है। सबसे बड़ी बात दोस्तों ये है कि जनता इस पावर का यूज कर लेना एक बार ढंग से, तो भाई साहब भारत जो है अच्छा हो जाए एकदम बढ़िया, है ना। तो ये जनता के हाथ में ये पावर रहने वाली है, ठीक है। अभी दोस्तों हाल ही में पंजाब जो है यहाँ पर एक जिला, एक जहाँ पर जिला है जिसका नाम है मोलर कोटला जिला जो है यहाँ पर, ठीक है। तो पंजाब में मोलर कोटला जिला जो है, अब बताओ मुझे आप में से कितने लोग ऐसे हैं जिनकी उम्र जो है 18 वर्ष से अधिक है, आपको बताना है, ठीक है। और किसका ये पहला पहला मतदान होने वाला है, ठीक है, किस किस का ये पहला पहला मतदान होने वाला है ये आपको मुझे बताना है। बताओ कमेंट बॉक्स में किस किस का ये पहला पहला मतदान होगा लोकसभा इलेक्शन का, कौन पहली बार जो है वोट डालने वाला है, ठीक है। तो पंजाब का मोलर कोटला जो स्थान जिला है आपके, यहाँ दोस्तों जो डीएम साहब हैं आपके, जो डीएम साहब हैं उन्होंने सो अभी हाल ही में आपके, उन्होंने अभी हाल ही में बूथ राब्ता वेबसाइट जो है वो लॉन्च की है, ठीक है। तो बूथ राब्ता वेबसाइट लॉन्च की है अभी हाल ही में, ठीक है। आप पूछोगे सर क्यों लॉन्च की है, तो मैंने कहा ना आपसे मतदान को अवेयर करने के लिए, है ना, जो मतदाता जो है आपके उनको अवेयर करने के लिए जो है इसको लॉन्च किया गया आपके, कि वो मतदान कर सके, मतदान अधिक से अधिक आपके, उसके लिए लॉन्च किया है। और इसमें यूथ का बड़ा आपके रोल रहता है, यूथ वोट डालने आता ही नहीं रसगुल्ला ना, तो इन्होंने कहा है कि अगर यूथ वोट डालने आएगा तो यूथ को इस वेबसाइट से क्या मिलने वाली है, ये जो वेबसाइट आपके बूथ राब्ता वेबसाइट है यहाँ पर जाएगा तो उसको एक सर्टिफिकेट मिलेगा कि उसने मतदान किया है, ठीक है। तो लिखना है यहाँ दोस्तों आपकी जो वेबसाइट है आपकी, जो बूथ राब्ता जो वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर छापना है। इस पर दोस्तों उसको क्या, इस पर उसको जो है आपकी, उस पर उसको मतदान का सर्टिफिकेट मिलने वाला है, प्रमाण पत्र मिलने वाला है, और वो उस प्रमाण पत्र को डाउनलोड कर सकता है आपके और उसको फिर शेयर कर सकता है। ये आपके मोटिवेशन के तौर पे होने वाला है कि मैंने मतदान किया है, उसका प्रमाण पत्र उसको वहां पर मिलने वाला है, ठीक है। और साथ में बच्चों जो आपके जो, जो मतदान जो कर्मी है उनकी जो समस्या जो है उसका भी निपटारा यहाँ पर होने वाला है, ठीक है। तो ये जो आपके वेबसाइट है यहाँ पर जो मतदान करवाने वाले जो कर्मी होंगे उनका भी क्या होगा आपके, उनकी भी समस्या जो है उनका निपटारा यहाँ पर होने वाला है, ठीक है, समाधान यहाँ पर होने वाला है। तो हमारा आंसर हो गया आपके पंजाब, हमारा आंसर है वोट तो आपको डालना ही चाहिए, ठीक है। ये पर्व वापस 5 साल बाद ही आएगा, ये तुम्हारे हाथ में पावर दी गई, पावर दी है कि वोट डाल के आपको आना है, वोट जरूर डालना है। और चुनाव जब भी आपके वहां पर हो, पंजाब में जैसे पूछूं आपसे, पंजाब में 13 लोकसभा बोर्ड आपके सीट हैं, वहां चुनाव होगा, तो जो भी आपके चुनाव हो क्षेत्र का आपके उसमें भाग आपको लेना है, ठीक है। यहाँ लिखा हुआ है पंजाब वोटर्स आपके 1 जून को चुनाव होने वाले हैं।
एक जून को होंगे आपके, क्योंकि पंजाब के अंदर तेरह लोकसभा सीट हैं, वहां चुनाव होने वाले, ठीक है। सर्वाधिक सीट कहां पर? सर्वाधिक सीट आपके अस्सी सीट सर्वाधिक जो है वो यूपी के अंदर है, ठीक है। हाँ, कुछ बच्चे बोल रहे हैं कांग्रेस को वोट देना है, कुछ बोल रहे हैं बीजेपी को वोट देना है, कुछ बोल रहे हैं कहीं पर वोट देना है। जहां आपकी मर्जी हो, जहां का उम्मीदवार बढ़िया हो एकदम, जो लगता हो आपके रोजगार की बात करेगा, जो लगता हो आपको आपके विकास की बात करेगा, उनको आपको वोट दे के आना है। आपको जो अच्छा लगे वहां वोट देना है, पर वोट देने जाना जरूर है, ठीक है, वोट जरूर देकर आना है ना। चलिएगा आगे बढ़ते हैं। अगर पूछूं आपसे इलेक्शन कमीशन की तो बात करें हम यहाँ पर, देखिएगा चुनाव आयोग की बात करूं आपसे, सर्वाधिक ट्रेंडिंग में रहने वाला टॉपिक चुनाव आयोग ही आप जानते हैं। पूछूं आपसे 25 जून को इसकी स्थापना होती है, लिख लीजिए मेरे साथ में, इसकी स्थापना इस तारीख को होती है। इस तारीख को ही हम लोग क्या बनाते हैं आपके 25 जनवरी जो है, इस तारीख को हम क्या बनाते हैं, इस तारीख को हम लोग जो है वोटर्स डे बनाते हैं, ये भी आपको छापना है, ठीक है। तो 25 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना होती है चुनाव आयोग की। हाँ, नाटो को देना, जो देना हो दे देना भाई साहब, तुम्हारी मर्जी है उसको दे देना, ठीक है, जिसको तुम्हें अच्छा लगे उसको वोट देकर आना है ना। चुनाव आयोग पूछूं आपसे, 25 जनवरी ठीक आंसर इसका होने वाला है 1950। आप किसको वोट दोगे? मैं तो भाई साहब जया प्रदा को वोट दूंगा ना, मैं तो जया प्रदा को वोट दूंगा, मैं जो है वो कटरीना कैफ को वोट दूंगा, ठीक है, कटरीना कैफ को वोट दूंगा। मैं जो है वो श्रद्धा को, श्रद्धा जो है, जया प्रदा तो पुरानी हो गई, छोड़ो रे, मैं तो नोरा फतेही को वोट दूंगा भाई साहब। अगर नोरा फतेही खड़े हो जाए ना मेरा लोकसभा चुनाव के अंदर, तो मैं तो इनको वोट देकर आ जाऊं भाई साहब। नोरा फतेही, कटरीना कैफ, श्रद्धा आपके, हम तो आलिया भट्ट, आलिया भट्ट लिखो भाई, आलिया भट्ट, हम तो इनको वोट देंगे, ठीक है। हाँ, जब वोट खराब ही करनी है तो इनको दे देते हैं <laughs> भाई साहब, क्या ही फर्क पड़ रहा है ना, जब खराब करनी हो तो यही ठीक है फिर तो खराब करने के लिए। तो 25 जून पूछूं आपसे, ये वोटर्स डे बनाते 25 जनवरी को बनाते हैं, ठीक है। चुनाव आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को होती है और आर्टिकल नंबर 324 से 329 के बीच में इसका उल्लेख है। और भाग पूछूं आपसे, बताओ ये भाग कौन सा है, आपको छापना है, ठीक है। इसके अलावा पूछूं आपसे, पहले भारत के चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन थे आपके? वो थे सुकुमार सेन। कौन थे? सुकुमार सेन थे। पहले तो पहले आपके इसमें केवल एक मेंबर था, पहले इसमें केवल एक ही मेंबर था, और बाद में क्या हुआ, बाद में एक कमेटी बनती है, इसका नाम क्या है, दिनेश गोस्वामी कमेटी बनती है। और उसके बाद में क्या हुआ, उसके बाद में इसमें वन प्लस टू हो गया ना, एक मुख्य बाकी दो अन्य, ठीक है। तो वर्तमान में वन प्लस टू है। वर्तमान में कौन है? वर्तमान में आपके राजीव कुमार तो भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। इसके अलावा ज्ञानेश जी अभी हाल ही में शामिल हुए हैं, और इसके अलावा छापना सुखविंदर जी जो हैं वो भी अभी हाल ही में आए नए, इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एकमात्र महिला पूछो कौन आपके, एकमात्र महिला कौन आप, सॉरी पहली महिला पूछे कौन आपके, पहली महिला जो भारत की मुख्य चुनाव आयुक्त रह चुकी हैं छापना, वो कौन थी आपके, वो थी उनका नाम छापेगा रमा देवी जो है उनका नाम है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। रमा देवी नाम है, ये भी आपको नोट करना है ना। तो ये सारी बातें आपको नोट करनी है, महत्वपूर्ण सवाल है, अच्छा क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए कि चुनाव आयोग की स्थापना कब होती है। मैंने पूछा है भाग कौन सा है, बताइए चुनाव आयोग का भाग कौन सा है, ठीक है। हाँ, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया पूछूं आपसे, इसके द्वारा लॉन्च होने वाली ऐप कौन सी है। अरे तुम तो मुझे वोट दे देना, ठीक है, चिंता ही मत करो, तुम तो मुझे वोट देना, छोड़ो सारी बातें, तुम तो मेरे नाम की वोट डाल देना, ठीक है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया पूछूं आपसे, इसको लॉन्च ऐप कौन सी छापना, सी विजिल ऐप। अभी दोस्तों हाल ही में लॉन्च हुई आपके सी विजिल ऐप। अगर आपके क्षेत्र में कहीं पर भी जो आदर्श जो आचरण संहिता है, अगर इसका उल्लंघन होता है तो आप क्या कीजिए, उसका फोटो खींचिए और यहाँ डाल दीजिए ना, सी विजिल ऐप पर डाल दीजिए, ठीक है। इसके अलावा पूछूं आपसे, इसके अलावा छापना आपके, एक तो सी विजिल ऐप हो गया आपका, छाप लेना महत्वपूर्ण क्वेश्चन है सी विजिल ऐप। इसके अलावा पूछे आपसे, अरे इसके अलावा छापना कौन आपके, एनकोर ऐप, कौन सा इनकोर ऐप जो है ये भी अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है, इनकोर ऐप लॉन्च हुआ है। इसके अलावा छापना, इसके अलावा नो योर कैंडिडेट, कौन सा नो your, know your candidate जो है इसको भी अभी हाल ही में लॉन्च किया है, ठीक है। और इसके अलावा छापना, इसके अलावा कौन सा, इसके अलावा अभी हाल ही में सक्षम ऐप भी लॉन्च किया, आप जानते हो जो दिव्यांग हमारे भाई हैं उनके लिए लॉन्च किया गया है, दिव्यांग भाई बहनों के लिए चार ऐप लॉन्च हुए ना, सी विजिल ऐप, इसके अलावा इनकोर app, know your candidate app और सक्षम ऐप जो है, ये चार आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चारों आपको नोट करना है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। और भाग पंद्रह के अंदर छापना जिक्र है, ये भी आपको नोट करना है। और वोट डालने की उम्र इक्कीस से अट्ठारह वर्ष होती है। अगर पूछूं किससे होती है छापना, ये इकसठवां जो संविधान संशोधन जो है इसके द्वारा ये आपके होता है चेंज, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और अगर पूछूं आपसे, अगर पूछे आपसे छापना, सवाल पूछूं आपसे कि भाई साहब राष्ट्रपति, उपराष्ट्र, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल के लिए न्यूनतम आयु कितनी चाहिए छापिएगा। इसके अलावा राज्यसभा जो उम्मीदवार है एमपी उसके लिए कितनी चाहिए, इसके अलावा लोकसभा एमपी के लिए कितनी चाहिए छापना, इसके अलावा प्रधानमंत्री के लिए कितनी चाहिए, इसके अलावा जो एमएलए हैं उसके लिए कितनी चाहिए उम्र आपके, इसके अलावा जो एमएलसी हैं उसके लिए कितनी उम्र चाहिए, ये आपको बताना है मुझे, ठीक है। देखिएगा, पूछूं आपसे राष्ट्रपति, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल के लिए पैंतीस वर्ष आपके न्यूनतम उम्र चाहिए, राज्यसभा एमपी के लिए तीस वर्ष चाहिए, लोकसभा एमपी के लिए पच्चीस वर्ष चाहिए, प्रधानमंत्री के लिए पच्चीस वर्ष चाहिए, एमएलए, एमएलए के लिए आपकी कितनी चाहिए, एमएलए के लिए पच्चीस वर्ष चाहिए, और जो एमएलसी है आपकी उसके लिए कितनी चाहिए, तीस वर्ष चाहिए, ये भी आपको छापना है, ठीक है। तो ये सारी उम्र नोट कर लो। राष्ट्रपति के लिए पैंतीस वर्ष, उपराष्ट्रपति राज्यपाल पैंतीस वर्ष, राज्यसभा एमपी तीस, लोकसभा एमपी पच्चीस, प्रधानमंत्री पच्चीस, एमएलए पच्चीस, एमएलसी तीस, और सीएम पूछूं आपसे, सीएम भी 25 वर्ष है, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। चलिएगा, हाल ही में टीसीएस वर्ल्ड 10 के मैराथन दौड़ के लिए किसे दोस्तों अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय इवेंट एम्बेसडर जो है वो अभी हाल ही में नॉमिनेट किया गया है, ठीक है। देखिए एक सौ प्रतियोगिता होने वाली उसका नाम क्या है, टीसीएस 10 के, क्या है, टीसीएस वर्ल्ड 10 के मैराथन जो है ये होने वाली, ठीक है। अभी हाल ही में एक मैराथन होने वाली, उसका नाम क्या है, टीसीएस वर्ल्ड 10 के उसका नाम है। मतलब पूछूं आपसे, और टीसीएस तो आप जानते हो, आपके टाटा कंसल्टेंसी आपके सर्विस जो है वो इसकी फुल फॉर्म आप जानते हैं। यह कंपनी करवा रही है इसको, टाटा कंसल्टेंसी, कंसल्टेंसी आपके कंसल कंसल्टेंसी छापना, कंसल्टेंसी सर्विसेज जो है वो करवा रही है, इसको नोट कीजिएगा। और टीसीएस वर्ल्ड 10 के मैराथन जो है ये अभी दोस्तों हाल ही में इसका आयोजन हो रहा है। पहली बात तो होस्ट कौन है इसका, इसका होस्ट हो गया बंगलुरु। कौन है, बंगलुरु जो है इसका होस्ट है, यह भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो बंगलुरु इसका होस्ट है। बंगलुरु सुन के किस किस के अंदर से आग निकलती है कि गुरुजी इनको कुछ भी पकड़ा दो पर ये चुना ये जीत नहीं पाएंगे ना। तो बंगलुरु इसका होस्ट है ना। आज भी दोस्तों मुंबई भी जीत गई भाई साहब, अब तो बंगलुरु वही नीचे से दूसरे स्थान पे बैठा है ना। मतलब इसमें बंगलुरु पता नहीं कब टॉप पर आएगा, दिखाई देगा, वो कौन सा आईपीएल होगा। मुझे लगता है कि हमारे टाइम में तो ऐसा नहीं हो पाएगा, हमारे बच्चे ही देख पाएंगे बंगलुरु को टॉप पर, है ना। तो होस्ट इसका बंगलुरु, इसका भी हाल ही में होस्ट है, यहाँ पर ये आयोजित हो रहा है, ठीक है। यह इस बार छापना इसका सोलहवां संस्करण जो है, इसका सोलहवां संस्करण जो है ये हुआ इस बार आपके 2008 के अंदर पहली बार हुआ ना, 8 में जो है ये पहली बार हुआ था और अभी सोलहवां हो रहा है, ठीक है। अभी दोस्तों हाल ही में पूछूं आपसे इसका, इसका अंतरराष्ट्रीय, इसका अंतरराष्ट्रीय इंटरनेशनल इसका इवेंट एम्बेसडर कौन बनाया गया अभी हाल ही में, इसका अंतरराष्ट्रीय जो इवेंट एम्बेसडर है आपके वो कौन बनाया गया छापना, वो बनाई गई है आपके कौन आपके, वो आपके वो शॉर्ट पुट की प्लेयर है जिनका नाम क्या है, वेलेरी एडम्स। क्या नाम है, वेलेरी एडम्स इनका नाम है। शायद इनके बारे में आप जानते नहीं होंगे इसलिए हल्के में ले रहे होंगे, हल्के में नहीं लेना रसगुल्ला ना। वेलेरी एडम्स जो है वो ओलंपिक में 2 बार गोल्ड जीत चुकी है, लिखना शॉर्ट पुट खिलाड़ी है। क्या है ये, शॉर्ट पुट खिलाड़ी है, ये शॉर्ट पुट खिलाड़ी हैं। और लिखिएगा आपके यह है ओलंपिक, इसमें जो ओलंपिक हुए आपके, इस ओलंपिक में 2 बार, कितनी बार, 2 बार जो है गोल्ड जीत चुकी है, इनका नाम भी आपको छापना है, ठीक है। तो वेलेरी एडम्स ओलंपिक के अंदर 2 बार गोल्ड जीत चुकी हैं और ओलंपिक 8 और 12 का ओलंपिक था उसमें गोल्ड जीती है, 2 बार गोल्ड और 4 बार आपके वर्ल्ड चैंपियन। क्या है, 4 बार जो है शॉटपुट खेल में आपके 4 बार जो है वर्ल्ड चैंपियन रह चुकी हैं, इनका नाम भी आपको छापना है। और यह इस इवेंट की क्या है, ये इस इवेंट की आपके अंतर्राष्ट्रीय इवेंट आपके एम्बेसडर बनाई गई है, ठीक है। तो हमारा आंसर ऑप्शन नंबर 1 आंसर है, वेलेरी एडम्स ऑप्शन नंबर 1 ठीक आंसर हो गया है। शॉटपुट खिलाड़ी है, इस बार जो छापना, इस बार इसके आपके मैराथन की क्या बनी आपके ब्रांड एम्बेसडर आपके या फिर इवेंट एम्बेसडर जो है वो अपॉइंट हुई है। और कहाँ की रहने वाली छापना, यह है न्यूजीलैंड जो है यहाँ की रहने वाली है ना, तो न्यूजीलैंड की रहने वाली है, इनका नाम छापना है, वेलेरी एडम्स इनका नाम है, ठीक है। यहाँ पर दो तीन नाम और है, बताओ मुझे। हाँ, अब बाईस में कांस्य भी जीता है, ब्रॉन्ज भी, ब्रॉन्ज भी जीता हुआ है। इसके अलावा आपके जो क्या बोलते हैं, जो सिल्वर है वो भी जीता हुआ है, वो अलग बात है ना, हमें गोल्ड याद करना है, ठीक है। देखो इसके अलावा आयुष्मान खुराना पूछूं आपसे, अरे याद करो चुनाव आयोग पूछे आपसे, चुनाव आयोग जो है इसका दोस्तों अभी हाल ही में यूथ आइकन कौन अपॉइंट हुआ है, अभी हाल ही में जो यूथ आइकन है वो अपॉइंट कौन हुआ है छापना, वो आपके आयुष्मान खुराना अपॉइंट हुआ है, ठीक है। तो चुनाव आयोग का यूथ आइकन आयुष्मान खुराना, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला पॉइंट पूछूं आपसे, शीतल देवी छापना, अरे याद करो तो चुनाव आयोग पूछूं आपसे, चुनाव आयोग ने तो सभी हाल ही में जो दिव्यांग भाई बहन है उनको अवेयर करने के लिए, उनको वोट दिलवाने के लिए जो पीडब्ल्यूडी जो सेक्शन जो होता है उसका दोस्तों अभी हाल ही में एम्बेसडर कौन अपॉइंट हुआ आपके, वो हुई है शीतल देवी अपॉइंट हुई है, छापना, ठीक है। और भूमि पडनेकर पूछूं आपसे, अभी दोस्तों हाल ही में छापना, अरे यंग ग्लोबल अचीवर्स के अंदर छापना जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने जारी किया था अभी हाल ही में, उसमें हमारी जो भूमि पडनेकर जो है वो शामिल हुई है अभिनेत्री के रूप में, ठीक है। ये आपके सामने <laughs> भाई साहब, ये दोस्तों न्यूजीलैंड की है, ये भाई साहब मतलब अगर ये तो भाई साहब बहुत जबरदस्त था ना। देखो ये है न्यूजीलैंड की, ये ओलंपिक में इनसे कौन जीतता होगा ओलंपिक में महिला वर्ग में, है ना। ये तो पुरुष वर्ग को हरा दे भाई साहब, ये पुरुष को हरा दे, महिलाओं में क्या बात कर रहे हो आप, है ना। ये महिलाओं में, ठीक है, ये महिलाओं में आपके सामने ना। आयुष्मान खुराना पूछूं आपसे, अभी बात ये, ठीक है। State Bank of India brand ambassador कौन आपके, वह थलाइवा महेंद्र सिंह धोनी, कौन है, और महेंद्र सिंह धोनी छापना आपके स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के वर्तमान में ब्रांड एम्बेसडर, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे देखिए, है ना, होरी मोरी मैया, हाँ भाई साहब, ICC world world cup brand ambassador कौन है छापना, शाहरुख खान, कौन है, शाहरुख खान जो है वो आईसीसी के क्या थे आपके, ये ब्रांड एम्बेसडर थे। और ग्लोबल एम्बेसडर कौन छापना, ग्लोबल एम्बेसडर कौन थे आपके, ये थे हमारे मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर जो है वो हमारे क्या थे, ग्लोबल एम्बेसडर थे, ठीक है। ब्रांड एम्बेसडर कौन थे आपके, ये शाहरुख खान थे। और ग्लोबल वालों का नाम छापना कौन आपके, सचिन साहब थे। पीडब्ल्यूडी आइकन पूछो कौन अभी हाल ही में, शीतल देवी अपॉइंट हुई है, मैंने आपसे कहा था। और ये भी कहा मैंने आपसे किसी खिलाड़ी आपके, ये पैरा तीरंदाज खिलाड़ी है, जम्मू कश्मीर की रहने वाली है, अभी हाल ही में इनको अर्जुन अवार्ड मिला है और शीतल देवी का नाम आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, हाल ही में हिमालय में ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड की निगरानी के लिए दोस्तों पूछूं आपसे, अभी हाल ही में पैनल का निर्माण करने वाला कौन छा अपना, तो नाम देखिए, नाम क्या है इसका, नाम है ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट फ्लड, ठीक है। नाम क्या है इसका, नाम है ग्लेशियर, एक पूछ रहा है मैं बोट किसको तो समझ में नहीं आ रहा ना, glacier lake, glacier lake outburst क्या है, ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट फ्लड जो है, इसका बात करूं आपके सो, देखो पहली बात तो इसका अर्थ समझ लो, ठीक है। नाम क्या है इसका? नाम है ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट फ्लड, इसका नाम है, ठीक है। सो ग्लेशियर जो होते हैं, जो आपके जो हिमनद बोलते हैं जिनको हम आपके जो बर्फ आपके जहाँ पानी आपके भरा पानी होता है, आप सब जानते हो कि आपके जो उत्तराखंड जो है वहां पर केदारनाथ में जो घटना हुई थी, याद कीजिए तेरह के अंदर आपके जो बाढ़ वहां पर आई थी वो किससे आई थी? वो ग्लेशियर जो है वहीं से आई थी, है ना। जैसे ग्लेशियर जो पानी जो होता है, झील जो आपके पानी जो होता है, अगर वहां दोस्तों आपके एकदम से आउटबर्स्ट हो जाए, मतलब अधिक पानी आ जाए, तो वहां पर बाढ़ आती है, आप जानते हो, ठीक है। तो उसकी निगरानी के लिए ऐसी बाढ़ नहीं आए वापस से, ऐसी विपदा वापस नहीं आए, इसके लिए क्या है, एक कमेटी बनाई गई, ठीक है। तो ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट फ्लड जो है सो इसके लिए छापना, इसकी निगरानी के लिए क्या है, इसकी निगरानी के लिए आपके निगरानी के लिए अभी एक पैनल अपॉइंट किया गया है। पैनल पूछूं आपसे अपॉइंट हुआ है, और अपॉइंट करने वाला स्टेट कौन सा है, उत्तराखंड स्टेट जो इसने अपॉइंट किया है, ठीक है। उत्तराखंड स्टेट ने अपॉइंट किया है। और लिख लिया जी आप, लिख लीजिए आप सो, जो हिमनद झील आपके, हिमनद जो झील है, इनका जल स्तर बढ़ने से आपके जल स्तर बढ़ने से जो तबाही जो होती है, जो बाढ़ जो आती है, उसको रोकना इसका उद्देश्य है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। 2013 केदारनाथ जो आपके त्रासदी जो हुई थी उसके बाद में आपकी ये पहल आपके सामने उठाई गई है, ठीक है। केदारनाथ त्रासदी जो है वापस ना हो, इसके लिए जो है ये पहल उठाई गई है, वापस से एक कमेटी का निर्माण किया गया है, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो गया, हमारा आंसर तो ऑप्शन नंबर क्या है, ऑप्शन नंबर डी उत्तराखंड जो है वो ठीक आंसर है। यहाँ पर एक कमेटी अपॉइंट हुई है, ठीक है, जिसका नाम ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट फ्लड जो है इसका दोस्तों नाम है। जो भी संभावित खतरे हो सकते हैं उनका मूल्यांकन, ठीक है, जो भी आपके जो आपके संभावित खतरे हो सकते हैं उनका मूल्यांकन करने वाली है, यह भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उनका असेसमेंट करने वाली, ये भी आपको नोट करना है। अगर आपसे पूछूं आपसे जो ग्लेशियर जो है, जो उनमें जो पानी है, उस पानी को संरक्षित करने के लिए भारत में काम करने वाले व्यक्ति का नाम क्या है बताओ मुझे। वो व्यक्ति नहीं, वो व्यक्तित्व है ना, बताओ मुझे। जो ग्लेशियर जो है आपके, सो ग्लेशियर जो है इसमें जो पानी जो स्टोर रहता है आपके, जो पानी स्टोर करने वाली जो बात है, इसके क्षेत्र में काम करने वाले व्यक्ति कौन है भारत के, उनका नाम छापना आपको। लीजेंड पर्सन है, उनका नाम आप जानते भी, आपने एक फिल्म देखी होगी, वो फिल्म उन्हीं के ऊपर बनी है ना, वो फिल्म जो है उन्हीं के ऊपर बनी है, आपको बताना उनका नाम क्या है, ठीक है। उत्तराखंड हमारा ठीक आंसर है। यहाँ पर बच्चों पूछूं आपसे यहाँ दोस्तों आपके कौन आपके यहाँ पर पिंडारी ग्लेशियर, कौन सा बड़ा फेमस ग्लेशियर है, पिंडारी ग्लेशियर जो है वो भी उत्तराखंड के अंदर है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, उत्तराखंड के अंदर है ना। हाँ, कौन आपके नाम है, सोनम वांगचुक। कौन नाम आपके, सोनम वांगचुक जी आपके, सोनम वांगचुक जी छापना, इन्होंने खूब काम किया इस क्षेत्र के अंदर, अभी भी लद्दाख के लिए संघर्ष कर रहे हैं ना, लद्दाख के लिए लगातार संघर्ष कर रहे हैं अभी भी, ये आप जानते हो, ठीक है। देखिए यहाँ कुछ ग्लेशियर के नाम कौन कौन आपके, टेहरी है, चमोली है, इसके अलावा आपके वसुधारा ताल है, इसके अलावा पिथौरागढ़ है आपके, और कुछ आपके और ग्लेशियर यहाँ पर लिखे हुए हैं, इन सब की निगरानी करने वाला है, ठीक है। पूछूं आपसे सियाचिन ग्लेशियर छापना, लिखिए आपके, पूछे आपसे कहां पर है ये, यह लद्दाख के अंदर, लद्दाख के अंदर आपके वर्तमान में, और कहां पर छापना, जो नुब्रा नदी जो घाटी है आपके, नुब्रा नदी जो घाटी है इसके अंदर स्थित है छापना। और यह विश्व की, लिखना विश्व की सबसे ऊंची युद्ध भूमि, क्या विश्व की सबसे ऊंची युद्ध भूमि कौन सी है आपके, वो सियाचिन है, ठीक है। वर्ल्ड का हाईएस्ट आपके वेटलैंड कौन सा है, वो है सियाचिन। और यहाँ पर वर्तमान में भारत का अधिकार है। और 1984 छापना आपके, 1984 में ऑपरेशन मेघदूत स्टार्ट किया था और भारत ने इसके ऊपर अपना अधिकार कर लिया था, ठीक है। ये चार बातें नोट करनी है आपको। नुब्रा नदी घाटी है, लद्दाख के अंदर है और वर्ल्ड का हाईएस्ट आपके वेटलैंड है, और 84 के अंदर ऑपरेशन मेघदूत स्टार्ट किया हमने यहाँ पर। और यहाँ तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन है, कैप्टन शिवा चौहान। कौन है, कैप्टन शिवा चौहान जो है वो पहली महिला अधिकारी हैं, इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ये भी आपको नोट करना है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। हाल ही में एनटीपीसी ने किस राज्य की 220 मेगावाट की बरौनी स्टेज फर्स्ट परियोजना को दोस्तों अभी हाल ही में स्थायी रूप से बंद कर दिया है, ठीक है। नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन इसको बोलते हैं, एनटीपीसी कहते हैं इसको। क्या फुल फॉर्म है इसकी, इसकी फुल फॉर्म है नेशनल थर्मल पावर। क्या है, नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन जो है इसकी फुल फॉर्म है, ठीक है। थर्मल पावर का निर्माण ही करती है ना। थर्मल पावर पूछो तो आपसे, जो कोयले से जो आपकी बिजली बनती है उसका निर्माण करती है, ठीक है। जो कोयले से जो बिजली बनती है आपके, उसका निर्माण करने वाली कौन आपके, वो है छापना कौन, एनटीपीसी। और भारत में पूछूं आपसे, भारत में ठीक ना, भारत की बिजली निर्माण पूछूं आपसे, बिजली निर्माण के अंदर पहला स्थान किसका है छापना, वो भी एनटीपीसी का है, ठीक है। सबसे बड़ी है भारत के अंदर छापना एनटीपीसी। और जो कोयला, जो कोल जो होता है उससे बिजली बनाती है, उसको थर्मल पावर हम लोग कहते हैं, ठीक है। अभी दोस्तों हाल ही में क्या करा है, अभी दोस्तों हाल ही में इसने आपके 220 मेगावाट, क्या है, 220 मेगावाट जो है इसकी दोस्तों आपके क्या है परियोजना, जिसका नाम क्या है, बरौनी स्टेज फर्स्ट। क्या नाम है, बरौनी स्टेज फर्स्ट आपके इसका नाम है।
परियोजना का नाम यह है, अभी हाल ही में इसको स्थायी रूप से ना परमानेंट इसको बंद कर दिया है, ठीक है, स्थायी बंद कर दिया है, जो कि आपकी जो बिहार स्टेट है, बिहार जो राज्य है वहां पर, ठीक है। तो बिहार स्टेट की जो बरौनी आपके जो फर्स्ट आपके स्टेज फर्स्ट जो है 220 मेगावाट की जो है, इसको दोस्तों अभी हाल ही में बेगूसराय के अंदर आपके वहां पर इसको बंद किया है। 18 में क्या हुआ, 18 के अंदर आपके इसका अधिग्रहण हुआ था, तब से चल रही थी आपके, तो अभी हाल ही में 6 साल बाद जो है इसको यहाँ पर क्लोज कर दिया है, ठीक है। अगर पूछूं आपसे आंसर क्या होगा, इसका आंसर होने वाला है बिहार, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, इसका बिहार जो है वो ठीक आंसर होगा, ठीक है। मैंने कहा 220 मेगावाट इसका, मैंने कहा आपसे, देखो मेगा जो वर्ड है इसका अर्थ क्या होता है, मेगा का अर्थ आपके 10 की पावर 6, ठीक है, 10 की पावर 6 आपके मेगा होता है। और गीगा पूछो क्या होता है आपके, 10 की पावर 9 गीगा होता है पूछे आपसे। और टेरा पूछे क्या होता है, टेरा छापना 10 की पावर 12 टेरा होता है। और पूछूं आपसे इसके अलावा पेटा क्या होता है, पेटा छापना आपके 10 की पावर 15 पेटा होता है। और पूछो आपसे इसके अलावा पूछे आपसे देखना, इसके अलावा पूछे आपसे माई, इसके अलावा देखना आपके मेगा गीगा टेरा पेटा। इसके अलावा माइक्रो पूछे आपसे, माइक्रो छापना कितना होता है, माइक्रो कितना होता है, 10 की पावर माइनस छः माइक्रो है। इसके अलावा पूछो आपसे नैनो पूछे कितना होता है, 10 की पावर माइनस नौ नैनो है। इसके अलावा पीको कितना होता है, पीको छापना आपके 10 की पावर माइनस बारह पीको होता है। और आपके जो फेमटा है छापना वो कितना होता है, 10 की पावर माइनस पंद्रह होता है। अभी कुछ दिनों पहले जो आपका एग्जाम हुआ था, रेलवे वाला जो एग्जाम होता है ना, इससे पहले वाला, उस रेलवे एग्जाम में ये सवाल पूछा गया था पीको वाला, ठीक है। रेलवे एग्जाम में पीको वाला सवाल पूछा गया था आपसे, ये भी आपको ध्यान रखना है ना। तो ये नोट कर लेना आपके 10 की पावर छः, 10 की पावर नौ, बारह, पंद्रह, माइनस छः, माइनस नौ, माइनस बारह, माइनस पंद्रह और माइनस दस। पूछूं आपसे माइनस दस क्या है छापना, ये आपके होता है एंगस्ट्रॉम। क्या होता है, एंगस्ट्रॉम होता है, ये भी आपको छापना है। ए नोट लिखते हैं इसको, ठीक है, एंगस्ट्रॉम लिखते हैं, ए नोट, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये एनटीपीसी फोटो आपको दिखाई दे रहा है, नेशनल थर्मल पावर प्लांट आपके सामने है ना। ये देखिए, एक ये आप छोड़ दीजिए। तमिलनाडु के मंडपम में भारतीय तटरक्षक बल ने किया जलीय केंद्र का शुभारंभ, ये भी आपको नोट करना है। Current affairs का जो ब्रह्मास्त्र था, जो मैंने आपसे कहा था, वो ब्रह्मास्त्र आपका आने वाला है, नोट कीजिएगा। तारीख होगी 12 तारीख, ठीक है। तो 12 अप्रैल को ब्रह्मास्त्र आपका आएगा और 6 महीने, कितना, 6 माह का जो है वो ब्रह्मास्त्र आने वाला है। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, इसके जो महत्वपूर्ण सवाल होंगे वो मैं करवाने वाला हूं आपको। यह क्लास कहां पर होने वाली, यह क्लास जो है 12 अप्रैल को दोस्तों आपके जो उत्कर्ष नर्सिंग चैनल जो है हमारा, जो उत्कर्ष नर्सिंग चैनल है यहाँ पर होने वाली, ठीक है। उत्कर्ष नर्सिंग चैनल जो है, मेन चैनल खाली नहीं है उस दिन आपके, तो उत्कर्ष नर्सिंग चैनल जो है यहाँ पर क्लास होने वाली है, यही खाली है, कहीं भी खाली हो अपना क्या फर्क पड़ रहा है, अपन को तो क्लास करनी थी, ठीक है। तो ये वाला खाली है उत्कर्ष नर्सिंग चैनल, तो यहाँ पर ये 12 तारीख को क्लास आपकी होने वाली है, रात को 8 बजे क्लास, ये ब्रह्मास्त्र क्लास होगी, जिसमें पिछले 6 माह का Current Affairs मैं आपको रिवाइज कराने वाला हूँ। लिंक आपको ऊपर दिया गया है, लिंक दिखाओ आपके फटाक से। ये लिंक आपको जो ऊपर मिल रहा है ना, यही लिंक है जहां पर 6 माह की क्लास आपकी आएगी। लाइव क्लास लूंगा मैं रात को 8 बजे आपके सामने, 10-11 बजे तक क्लास आपकी होने वाली है, तैयार रहना। तो ऊपर लिंक है, उस क्लिक कर देना उस लिंक को, और लिंक करने के बाद में उस क्लिक करने के बाद उसको लाइक कर देना क्लास को, और जैसे आपके पास में नोटिफिकेशन पहुंच जाए जब भी क्लास आपकी स्टार्ट होती है। तो उत्कर्ष नर्सिंग चैनल पे क्लास आपकी होने वाली है 12 अप्रैल को रात को 8 बजे क्लास आपकी होगी, तैयार रहना। ब्रह्मास्त्र क्लास जो है वो आने वाली, Current Affairs का ब्रह्मास्त्र पिछले 6 माह का, ठीक है। ये सूचना आपके लिए है ना। Current Affairs की मैगजीन मार्च की और अप्रैल माह की आपके सामने। एक सवाल और पूछ रहा हूं आपसे आज जो है, अगर आप कहोगे तो मैं वो काम भी करूंगा, अगर आप कहोगे तो कि डेली 45 मिनट्स क्या है, डेली 45 मिनट्स जो है सप्ताह में 5 दिन, क्या सप्ताह में 5 दिन आपके, सप्ताह में 5 दिन डेली 45 मिनट्स जो है वो मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, क्या है प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन पेपर है आपके, जो कि जीके जीएस के हैं, वो मैं कराऊं आपको। डेली आए वो क्लास 45 मिनट की क्लास होगी, 5 दिन सप्ताह में आने वाली है, और रविवार शनिवार को नहीं आएगी। और जीके जीएस जो है इसकी क्लास आपकी होने वाली, ठीक है। तो जीके जीएस की क्लास होने वाली, अगर आप कहोगे तो लूंगा मैं आपकी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर कराऊंगा इसके अंदर जीके जीएस के, सप्ताह में 5 दिन होने वाली है। और अगर ऐसे हमने 100-200 एपिसोड कर दिए तो यकीन मानना ये आपके एग्जाम के लिए बहुत काम आएगा, ठीक है। अगर आप कहोगे तो मैं आपको ये वाला पोर्शन करा दूंगा। बुक पर देखो काम चल रहा है, बुक ऐसे नहीं आती जैसे आप सोचते हो, उसमें मेहनत लगती थोड़ी है ना। हाँ यूट्यूब पर ही तो आएगी रे रफुल्ला, अगर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दोगे, बता दोगे मुझे, तो मैं यूट्यूब पर आपकी ये वाली क्लास लेकर आ जाऊंगा, ठीक है। अगर आप कमेंट इस पर देखो, मैंने उस पर तो केवल 8000 कमेंट आए थे आपके ना, केवल 8000 कमेंट आए थे, फिर भी मैंने क्लास लगा दी वो, ठीक है, लगा दी मैंने क्लास। अगर इस पर आज 10,000 कमेंट आ गए तो यकीन मानना मैं ये आपके लिए सोच कर आऊँगा कल बताने के लिए, भाई कब स्टार्ट करूँगा मैं इस पॉइंट को आपके लिए। और 5 दिन सप्ताह में मान लीजिए एक तरह से कि एक बैच होगा जिसको मैं फ्री लॉन्च कर रहा हूँ ना, ऐसे मान लीजिए आप लोग कि एक बैच है जिसको मैं यूट्यूब पर फ्री लॉन्च कर रहा हूँ और मैं आपको सप्ताह में 5 दिन पढ़ाऊंगा उसके अंदर जो है, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर पढ़ाने वाला हूँ। जो भी सवाल आए हुए हैं एसएससी के अंदर, एमटीएस के अंदर, सीजीएल के अंदर, जीडी के अंदर, दिल्ली पुलिस, सीडीएस हो गया, सीपीओ हो गया, और यूपी का कोई एग्जाम है, बिहार एग्जाम, जहाँ भी मुझे सवाल मिलेंगे वो मैं लेकर आऊँगा आपके लिए यहाँ पर।
आपको बताना है कमेंट बॉक्स के अंदर कि इसको करना चाहिए नहीं करना चाहिए, ठीक है। मेरी थोड़ी मेहनत लगेगी इसके अंदर ना। <clears throat> आइए देखिएगा, बिजनेस एनवायरनमेंट रैंकिंग पूछूं आपसे, इसमें टॉप पर कौन आपके, इसमें टॉप पर छापना सिंगापुर टॉप पर है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी है। स्लोवाकिया नया पीएम कौन बने, पीटर पेलेग्रिनी, ऑप्शन नंबर डी हो गया है। वर्ल्ड हेल्थ डे पूछूं आपसे, 7 अप्रैल, ऑप्शन नंबर सी हो गया है। यंग ग्लोबल लीडर्स कम्युनिटी पूछूं आपसे, भूमि पडनेकर, मैंने अभी बताया आपको, ऑप्शन नंबर 1 है। कमांड कंट्रोल सिस्टम आकाश तीर छापना, ऑप्शन नंबर 1 आंसर हो गया है। 1 लाख मेगावाट परमाणु क्षमता कब तक होने वाली है, 100 साल पूरे होंगे तब तक हमें 2047, ऑप्शन नंबर सी है। कजाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन चैलेंज टूर्नामेंट पूछूं आपसे, जीतने वाला कौन छापना है इसको, Anupam Upadhyay, option number C answer है। सीएसआर 15वां विश्वकर्मा अवार्ड किसको मिला छापना, ये सतलुज को मिला, ऑप्शन नंबर 1 आंसर है। एटीपी रैंकिंग नंबर फर्स्ट स्थान किसका है आपके, आ, वो आपके नोवाक का, ऑप्शन नंबर बी आंसर हो गया है। पेरिस ओलंपिक में जूरी मेंबर्स पूछूं आपसे, पहली भारतीय महिला कौन है, बिल्किस मीर, ऑप्शन नंबर 1 है, ठीक है। पीएम मोदी ने किस राज्य में पहला रेलवे स्टेशन बनाया छापना, सिक्किम के अंदर आधारशिला, ऑप्शन नंबर डी आंसर है, करेक्ट आंसर, ठीक है। बाकी सवाल आपके सामने यहाँ पर है, क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर, मैगजीन आपके सामने यहाँ पर। देखिए मुझे पता है नवरात्र है आज, है ना, फास्ट तो मेरा भी है और आपका भी फास्ट है, ठीक है, पर मैं तो एक बात मानता हूँ कि जो आपका धर्म है ना उसको आपको पूरा करना चाहिए पहले। जिंदगी में अगर सफल होना हो ना तो जो भी काम आप करो बस उसको करना ही है, पूरी शिद्दत से पूरी मेहनत से करना है, जिंदगी में आप सफल हो ही जाओगे। फास्ट मेरा भी है पर मैं भी आपके सामने खड़ा हुआ हूँ, वही एनर्जी आपके सामने दिखाई देगी, वही हौसला, वही जुनून, वही पागलपन, वही टाइम, सब कुछ वही आपके सामने लेकर बैठा हुआ हूँ। तो बस कुछ भी करो लाइफ के अंदर वो पूरे दम से करना है, ये समझना कि वो एक बार ही करना है बस, और जम के करना है उसको, ठीक है। चलो ऑल द बेस्ट आप सभी को, खुश रहो, मस्त रहो, ध्यान रखना आप सभी लोग जो है। सीरीज का नाम तो देखो कमेंट के बाद सोचेंगे सीरीज का नाम क्या रखना है। वो सीरीज नहीं, मैंने कहा ना एक बैच लॉन्च करूंगा, वो फ्री का बैच है, समझ लीजिए आप, पीवाईक्यू फ्री बैच रहेगा। अब कब करेंगे वो तुम्हारे कमेंट बताएंगे, ठीक है। बाकी ऑल द बेस्ट, फिर मिलते हैं आपसे कल सुबह 6 बजे यहीं इसी मंच पर मिलते हैं। बाकी तो रात को शाम को 3 बजे तो फिजिक्स में मुलाकात आपसे होने ही वाली है। बाकी ऑल द बेस्ट, जय हिंद, थैंक यू.
मुश्किल नहीं कुछ भी इस दुनिया में, तू जरा कोशिश तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा हिम्मत तो कर। अपने सपनों को उड़ान देने के लिए आज ही सब्सक्राइब कीजिए उत्कर्ष चैनल को।